Yes people, good morning, good afternoon, good evening to all of you. कैसे सब लोग? होप सो आप सब लोग बहुत बढ़िया रहेंगे। मैं बता दूं मैं भी बहुत अच्छा हूं। तो बहुत सारे बच्चे मैसेज कर रहे थे सर सैलरी का Revision Lecture डाल दो, तो चलिए आज आपके लिए सैलरी का Revision Lecture. तो सबसे पहले चार्जिंग सेक्शन, सेक्शन 15 ये बोलती है कि सैलरी इनकम सैलरी हेड में कब टैक्सेबल होती है। तो एक कंडीशन सेटिस्फाइड होनी चाहिए, that is the employee employer का रिलेशनशिप। अगर एम्प्लॉय एम्प्लॉयर का रिलेशनशिप है, मींस मास्टर और सर्वेंट का रिलेशनशिप है, तो एम्प्लॉय को जो भी मिलेगा that is going to be taxable under the head income from salary. अब एक बात समझना, बहुत बार ऐसा भी हो सकता है आप पार्ट टाइम जॉब कर रहे हो, या फिर ऐसा भी होता है कि कोई एम्प्लॉय है वो दो जगह जॉब कर रहा है, तो भी क्या उसको सैलरी मिलेगी, वो सैलरी हेड में ही टैक्सेबल होगी? आंसर इज यस, वो सैलरी हेड में ही टैक्सेबल होती है। अब क्वेश्चन ये आता है कि सर सैलरी कब टैक्सेबल होती है, अक्रूअल बेसिस पे या रिसिप्ट बेसिस पे, विच एवर इज अर्लियर। ध्यान रखना अक्रूअल और रिसिप्ट विच एवर इज अर्लियर रहता है तब टैक्सेबल होती है। लेकिन एक चीज ध्यान रखना, अगर पार्टनर को पार्टनरशिप फर्म से कोई भी salary, commission, bonus, even interest मिलता है, that is not taxable under the head salary, it is taxable under income from PGBP. वो बिजनेस हेड में चला जाता है, तो पार्टनर को पार्टनरशिप फर्म से कुछ भी मिलेगा that is taxable under the head PGBP. अब एक और चीज समझना, जो एमपी, एमएलए, एमएलसी रहते हैं उनको जो भी सैलरी मिलती है that is taxable under income from other sources, क्योंकि वो एम्प्लॉय नहीं है। उसके बाद एक चीज ध्यान रखना, बहुत बार दो वर्ड यूज होते हैं, एक होता है कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सर्विस और एक होता है कॉन्ट्रैक्ट फॉर सर्विस। जब भी कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सर्विस दे रखा है then it is taxable under the head salary, because यहां कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सर्विस है। लेकिन कॉन्ट्रैक्ट फॉर सर्विस दे रखा है, in that case it is taxable under the head PGBP. अब एक और चीज समझना, बहुत बार ये होता है कि आपने कोई सैलरी है वो फोरगो कर दी, जैसे हो सकता है ना आपने जो सैलरी है वो फोरगो कर दी, आपने काम कर दिया, आपकी सैलरी आपने बोला नहीं मुझे सैलरी नहीं चाहिए, तो भी क्या आपके लिए टैक्सेबल होगी? Answer is yes, because salary is taxable on the accrual basis. तो जैसे अक्रूड हो गई वैसे ही आपके हाथ में टैक्सेबल हो जाएगी। लेकिन अगर आप गवर्नमेंट को क्या करते हैं, सैलरी को सरेंडर कर देते हैं, अगर आप गवर्नमेंट को सैलरी सरेंडर कर देते हैं तो उस केस में ये टैक्सेबल नहीं होता, ये एग्जेम्प्ट होता है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट को अगर आप सैलरी सरेंडर कर देते हैं तो उस केस में वो टैक्सेबल नहीं होता, लेकिन आप सिर्फ सैलरी को अगर फोरगो करते हो in that case it is going to be taxable in your hand. अब एक और चीज समझना, बहुत बार क्या होता है, जॉब ज्वाइन करने से पहले आपको कोई कंपनसेशन मिलता है, या जॉब ज्वाइन जब आप छोड़ देते हो उसके बाद में कुछ पैसा मिलता है, अगर आपके एम्प्लॉयर से मिल रहा है then it is always taxable under the head salary, because इसको profit in lieu of salary बोला जाता है, ये सैलरी हेड में टैक्सेबल हो जाएगा। अब एक बात समझना, इस पर्टिकुलर हेड में आप क्या करते हैं, तो सैलरी हेड में आप किसी भी पर्सन की सैलरी की इनकम निकालते हैं। सैलरी की इनकम कैसे निकालते हैं, तो उसमें सबसे पहले अपन लेते हैं बेसिक सैलरी। तो जो बेसिक सैलरी है वो बेसिक सैलरी क्या होता है अभी मैं बताऊंगा। तो basic salary, DA, commission, bonus, advance arrear salary, gratuity, pension, leave salary, allowances, provident fund, उसके बाद voluntary retirement compensation, superannuation fund, retrenchment compensation, perquisite, इनकी सबकी टोटल कर देते हैं, that is called your gross salary. Gross salary में से प्रोफेशनल टैक्स का एक डिडक्शन मिलता है, एक एंटरटेनमेंट allowance का डिडक्शन मिलता है और एक स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलता है 50,000 का। ये लेस करने के बाद जो भी बचता है that is called your net salary, या मैं बोल सकता हूं like income from salary head. अब एक चीज समझना, एक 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 नोट अपन समझते हैं। सबसे पहला बेसिक सैलरी। बेसिक सैलरी का मतलब होता है योर बेस सैलरी। कभी भी जब आप ज्वाइन, जॉब ज्वाइन करते हो ना, तो उसमें एक बेस सैलरी दी रखी होती है कि इतना तो आपको मिलेगा ही, that is called your basic salary. एक होता है डियरनेस allowance. अब ये डियरनेस allowance क्या होता है, तो देखो बेसिक सैलरी पूरी टैक्सेबल होती है, डियरनेस allowance होता है ना वो भी पूरा टैक्सेबल होता है।
बट ये डियरनेस allowance क्या होता है? महंगाई भत्ता, जिसको अपन हिंदी में बोलते हैं महंगाई भत्ता, that is the dearness allowance. Dearness allowance होता है ना, वो भी पूरा टैक्सेबल है। मींस जब भी डीए दे रखा है वो डीए पूरा टैक्सेबल होता है। डीए दो तरह का होता है, एक होता है डीए इन टर्म्स और एक होता है DA not in terms. In terms DA किसको बोलते हैं? ऐसा डीए जब आप रिटायर होंगे तो रिटायरमेंट बेनिफिट की कैलकुलेशन के लिए जो डीए कंसिडर होगा that is called DA in terms. और जो डीए रिटायरमेंट बेनिफिट की कैलकुलेशन के लिए कंसिडर नहीं होता है that is called DA not in terms. अब एक चीज समझना, डीए को आपको पूरा टैक्सेबल करना है। पहली चीज तो डीए जो भी दे रखा है in terms not in terms पूरा टैक्सेबल करना है अंडर द हेड सैलरी। लेकिन एक चीज समझना, जब आप रिटायरमेंट बेनिफिट का कैलकुलेशन करोगे वहां पे बहुत सारे फॉर्मूले आते हैं, तो उस फॉर्मूले में डीए तभी लेना है जब वो डीए इन टर्म्स है। अगर डीए नॉट इन टर्म्स है तो उसको लेने की जरूरत नहीं है। अगर मान लो क्वेश्चन में कुछ भी नहीं दिया है डीए के बारे में, तो आप एक काम करिए, उसको नॉट इन टर्म्स मान लीजिए। अगर डीए के बारे में कुछ भी नहीं दे रखा तो उसको आप नॉट इन टर्म्स है, नॉट इन टर्म्स मान लीजिए। Next part is a commission. बहुत बार एम्प्लॉय को कमीशन मिलता है एम्प्लॉयर से, तो क्या कमीशन भी टैक्सेबल होता है? आंसर इज यस, कमीशन भी टैक्सेबल है। वो कोई भी कमीशन हो, भले वो टर्नओवर बेस्ड कमीशन हो या कोई भी कमीशन है, दैट कमीशन इज टैक्सेबल, आपके लिए टैक्सेबल हो जाएगा। बोनस के केस में क्या होगा? तो सर बोनस भी तो टैक्सेबल होता है। अगर किसी भी एम्प्लॉय को कोई भी बोनस मिलता है that bonus is also taxable. लेकिन बोनस अगर सिर्फ डिक्लेयर दे रखा है, आपको बोनस मिला नहीं है, देन ऑब्वियसली वो टैक्सेबल नहीं होगा। बोनस अगर आपको मिल जाता है तो बोनस टैक्सेबल होता है। अब एक और क्वेश्चन ये आता है, सर एडवांस सैलरी का क्या होगा? बहुत बार सैलरी एडवांस में दी जाती है, एडवांस सैलरी। जैसे किसी एम्प्लॉय ने बोला मुझे दो महीने का सैलरी एडवांस दे दो, एम्प्लॉयर ने उसको दो महीने का सैलरी एक साथ में दे दिया, तो क्या एडवांस सैलरी भी टैक्सेबल होती है? आंसर इज यस, क्योंकि सेक्शन 15 ये बोलती है कि salary is taxable on the basis of accrual और रिसिप्ट व्हिचएवर इज अर्लियर। तो एडवांस सैलरी आपको रिसीव होगी तो आपके हाथ में टैक्सेबल हो जाएगी। लेकिन ध्यान रखना, अगर कभी क्वेश्चन में सिर्फ एडवांस लिखा हुआ है या कभी क्वेश्चन में एडवांस अगेंस्ट सैलरी लिखा हुआ है, तो ध्यान रखना ये एडवांस सैलरी नहीं है। अगर ओनली एडवांस दे रखा है या एडवांस अगेंस्ट सैलरी दे रखा है तो ये एडवांस सैलरी नहीं है, ये लोन है। तो लोन अभी टैक्सेबल नहीं होता है ऑब्वियसली। जिस ईयर में, जिस टाइम पे आप लोन का लाइक अगर उसको एडजस्ट करते हैं सैलरी के सामने, उस टाइम पे वो टैक्सेबल होगा, अभी टैक्सेबल नहीं होगा। तो मैंने क्या बोला, देखो एडवांस सैलरी अगर दे रखा है आपको टैक्सेबल करना है, लेकिन अगर एडवांस सिर्फ लिखा हुआ है, ओनली एडवांस लिखा हुआ है, एडवांस अगेंस्ट सैलरी दे रखा है, then obviously it is not taxable because it is like a loan. एक होता है arrear salary. Arrears of salary का मतलब क्या होता है कि अगर कोई सैलरी को लेकर पहले कोई डिस्प्यूट हो गया था, हो सकता है पहले कोई सैलरी को लेकर डिस्प्यूट हो गया था, या फिर क्या होता है बहुत बार आपका रेट्रोस्पेक्टिवली सैलरी आपका एम्प्लॉयर बढ़ा देता है कि चलो तुम्हारी सैलरी है वो बढ़ा दी रेट्रोस्पेक्टिवली, तो उस केस में अरियर्स ऑफ सैलरी कब टैक्सेबल होगी? तो अरियर्स ऑफ सैलरी है वो तब, तब टैक्सेबल होती है जिस ईयर में वो एक बार कॉन्क्रीट हो जाता है करके, ठीक है, एक बार क्रिस्टल क्लियर हो जाता है कि आपको ये सैलरी मिलेगी, उस ईयर में वो टैक्सेबल हो जाएगी, दैट इज द अक्रूड, या फिर आपको रिसीव होता है व्हिचएवर इज अर्लियर है, उस बेसिस पे टैक्सेबल होगी। तो देखो अरियर्स ऑफ सैलरी के केस में मैं ये बोलूंगा, अगर कोई सैलरी डिस्प्यूटेबल थी और अब आपको मिलती है तो अरियर्स ऑफ सैलरी जब आपको मिलेगी उस टाइम पे टैक्सेबल हो जाएगी। Next part is related to gratuity. अब एक बात समझना, ये ग्रेचुइटी क्या होता है, कैसे होता है, वो ऑलरेडी आपको सब रेगुलर बैच में बता चुका हूं। ग्रेचुइटी जो है जब मिलती है तो उसका क्या टैक्स ट्रीटमेंट होता है, तो ग्रेचुइटी दो टाइम पे मिल सकती है। एक तो आपके ड्यूरिंग द एम्प्लॉयमेंट, मींस आप जॉब भी कर रहे हो और ड्यूरिंग द एम्प्लॉयमेंट ही आपको ग्रेचुइटी मिल गई, तो ध्यान रखना it is taxable for all employee, भले वो गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, सबके लिए टैक्सेबल हो जाएगा फुल्ली अगर ड्यूरिंग द एम्प्लॉयमेंट मिलता है। लेकिन अगर gratuity at the time of retirement मिलती है तो उस केस में आपको ध्यान देना है, अगर रिटायरमेंट के टाइम पे ग्रेचुइटी मिली, जब आप रिटायर हो रहे हो और रिटायरमेंट के टाइम पे ग्रेचुइटी मिलती है तो उस केस में एक एग्जेम्पशन मिलती है अंडर सेक्शन 10(10 की। और ये 10(10 की एग्जेम्पशन क्या बोलती है कि अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो पूरा एग्जेम्प्ट, जितना ग्रेचुइटी मिलेगा वो पूरा एग्जेम्प्ट, गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो पूरा एग्जेम्प्ट। लेकिन सर अगर अदर एम्प्लॉय है तो क्या होगा? जैसे प्राइवेट एम्प्लॉय है तो उस केस में क्या होगा, तो अदर एम्प्लॉय में आपको देखना पड़ेगा कि वो पोगा एम्प्लॉय है या नॉन पोगा एम्प्लॉय है। पोगा एम्प्लॉय उसको बोलते हैं जिसपे पेमेंट ऑफ ग्रेचुइटी एक्ट 1972 अप्लाई होता है, और नॉन पोगा एम्प्लॉय उसको बोलते हैं जिसपे पेमेंट ऑफ ग्रेचुइटी एक्ट 1972 अप्लाई नहीं होता। तो अगर कोई पोगा एम्प्लॉय है तो उस केस में भी एग्जेम्पशन तो मिलता है, लेकिन एग्जेम्पशन कितना मिलता है उसके लिए एक फॉर्मूला दे रखा है, वो फॉर्मूला बेस्ड एग्जेम्पशन मिलता है। और फॉर्मूला बेस्ड एग्जेम्पशन कैसे कैलकुलेट करते हैं, तो सबसे पहले आप एक काम करिए, 15 डिवाइड बाय 26 करिए, that is the half month salary. 15 divide by 26 और एक मंथ में यहाँ पे 26 डेज बोला हुआ है, तो 15 डिवाइड बाय 26 आप इसको ऐसे याद रख सकते हैं, 15 अगस्त 26 जनवरी, ठीक है। सो 15 अगस्त 15 डिवाइड बाय 26 मल्टीप्लाई करिए सैलरी पर मंथ और multiply by number of years of completion of service. दूसरा लीजिए एक्चुअल अमाउंट रिसीव्ड और तीसरा maximum 20 lakh, whichever is lower है उतने का एग्जेम्पशन मिल जाएगा। तो देखो वापस से सबसे पहली चीज, अगर ग्रेचुइटी आपको ड्यूरिंग द एम्प्लॉयमेंट मिल जाती है सबके लिए टैक्सेबल है, कोई भी एम्प्लॉय हो सबके लिए टैक्सेबल है। लेकिन अगर मान लो ग्रेचुइटी आपको रिटायरमेंट के टाइम पे मिलती है, अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो तो पूरा एग्जेम्प्ट है, गवर्नमेंट एम्प्लॉय के लिए पूरा एग्जेम्प्ट है। लेकिन अदर एम्प्लॉय में अगर पोगा एम्प्लॉय हो तो एग्जेम्पशन मिलेगा, बट एक फॉर्मूला बेस, फॉर्मूला बेस क्या रहेगा, 15 divide by 26 multiply by salary per month multiply by number of year of completion of service, दूसरा एक्चुअल अमाउंट रिसीव्ड और तीसरा मैक्सिमम 20 लाख रुपीस, उतने का आपको एग्जेम्पशन मिल जाएगा। अब एक और चीज समझना, क्वेश्चन ही आता है यहां सैलरी पर मंथ का मतलब क्या, तो सैलरी पर मंथ मींस आप एक काम करिए, जब उसका रिटायर हुआ उस टाइम पे लेटेस्ट बेसिक सैलरी कितना था वो ले लीजिए, जो latest basic salary per month है वो लीजिए, और जो डीए है वो भी ले लीजिए, लेकिन डीए में आपको दोनों लेना है, मींस डीए इन टर्म्स है नॉट इन टर्म्स है, दोनों डीए को, टोटल डीए को आपको कंसिडर करना है, ये आपका सैलरी पर मंथ हो जाएगा। तो देखो 15 divide by 26 multiply by salary per month में latest basic plus latest DA, DA में आपको दोनों लेना है और मल्टीप्लाई आप किसको करोगे, number of years of completion of service. यहां पे एक चीज समझना, अगर आपका number of years of completion of service है वो फ्रैक्शन में आ जाता है, फ्रैक्शन मींस आपको दे रखा है कि 26 ईयर एंड 7 मंथ का सर्विस रेंडर्ड किया, तो हमेशा ध्यान रखना यहां पे फ्रैक्शन राउंडेड ऑफ होगा, पोगा के केस में राउंडेड ऑफ होगा। अगर 6 मंथ से ज्यादा का फ्रैक्शन है तो उसको आप राउंड ऑफ कर दीजिए, और सिक्स राउंड ऑफ करना है, 6 मंथ से ज्यादा वाला है तो आपको क्या करना है, 27 ईयर लेना है। जैसे फॉर एन एग्जाम्पल यहां पे मैंने ले रखा है कि देखिए पोगा के केस में अगर 30 ईयर्स और 4 मंथ है आपको 30 ईयर्स ही लेना है, अगर 30 ईयर्स और 6 मंथ है तो भी 30 ईयर्स लेना है, लेकिन 6 मंथ से ज्यादा है तो आपको 31 ईयर्स लेना है। जैसे 30 ईयर्स और 9 मंथ है तो उस केस में आपको 31 ईयर्स है वो आपको यहां पे लेना है। तो देखो मैंने क्या बोला, सबसे पहले पोगा एम्प्लॉय के केस में एग्जेम्पशन मिलेगा। एग्जेम्पशन कितना मिलेगा, 15 divide by 26 multiply by salary per month. Salary per month में latest basic plus latest DA लेना है, डीए में आपको दोनों लेना है और number of year of completion of service से मल्टीप्लाई करना है। लेकिन यहाँ number of years of completion of service में जो भी फ्रैक्शन है, अगर 6 मंथ से ज्यादा का फ्रैक्शन है तो आपको उसको राउंडेड ऑफ करना है और 6 मंथ से ज्यादा वाले को आपको पूरा साल लेना है। दूसरा एक्चुअल अमाउंट रिसीव्ड और maximum 20 lakh whichever is lower का एग्जेम्पशन मिल जाएगा। लेकिन बेटा एक बात समझना, अगर नॉन पोगा एम्प्लॉय है तो एग्जेम्पशन कितना मिलेगा? नॉन पोगा एम्प्लॉय है ना तो एग्जेम्पशन मिलेगा आपका 15 डिवाइड बाय 26 की जगह हो जाएगा 1 divide by 2, that is the half, multiply by average salary per month और multiply by number of year of completion of service. अब एक चीज समझना, 1 by 2 multiply by average salary per month. Average का मींस क्या? तो यहां एवरेज सैलरी पर मंथ में आपको एक काम करना है कि लास्ट के 10 महीने का, लास्ट के 10 महीने का मींस जस्ट जब रिटायर हुआ ना उस मंथ को छोड़ दो, रिटायरमेंट वाले मंथ को छोड़ के पिछले 10 महीने का बेसिक सैलरी का, डीए इन टर्म्स का, only DA in terms and turnover commission का आप एवरेज करिए। मींस लास्ट के 10 मंथ का, जिस मंथ में रिटायर हुआ उस मंथ को छोड़ दीजिए, उसके पीछे के 10 मंथ का आप क्या करेंगे, बेसिक सैलरी का लास्ट के 10 मंथ का एवरेज करेंगे, डीए इन टर्म्स के लास्ट के 10 मंथ का एवरेज करेंगे और टर्नओवर कमीशन के लास्ट के 10 मंथ का एवरेज करेंगे और जो भी आएगा that is called your average salary per month, जो भी आएगा that is called your average salary per month. अब एक और चीज समझना, यहां पे number of years of completion of service में आपको फ्रैक्शन को इग्नोर करना है। मींस जैसे 30 इयर्स और 11 मंथ है ना, तो भी आपको 30 इयर्स ही लेना है, 31 नहीं करना। नॉन पोगा में फ्रैक्शन को आपको इग्नोर करना है। जैसे इस एग्जांपल में मैंने दे रखा, देखिए कि यहां पे 30 इयर्स और 11 मंथ है ना, तो भी मैंने 30 इयर्स ही लिया है इन द नॉन पोगा। और सेकंड आपका क्या था, एक्चुअल अमाउंट रिसीव्ड, और तीसरा maximum 20 lakh whichever is lower का एग्जेम्पशन मिल जाएगा। तो एग्जेम्पशन कितना मिलेगा, नॉन पोगा की बात कर रहे हैं। देखो 1 by 2 multiply by average salary per month. Average salary per month में लास्ट के 10 मंथ का बेसिक का, डीए इन टर्म्स का और टर्नओवर कमीशन का आप एवरेज ले लीजिए, multiply by number of years of completion of service और दूसरा एक्चुअल अमाउंट रिसीव्ड और maximum 20 lakh whichever is lower है उतने का आपको एग्जेम्पशन मिल जाएगा। अब एक और चीज समझना, हो सकता है पहले आप, आप जैसे मान लो कहीं जॉब पहले थे, आप वहां से रिटायर हो गए और रिटायरमेंट के टाइम पे आपको ग्रेचुटी मिल चुकी है और उस पर आपने एग्जेम्पशन ले लिया। फॉर एन एग्जाम्पल आपने 7 लाख का एग्जेम्पशन ले लिया, अब आपने कोई नया जॉब ज्वाइन किया, वहां से रिटायर हो रहे हैं, वहां से आपको ग्रेचुटी मिल रही है, तो ध्यान रखना वहां पे आपको मैक्सिमम एग्जेम्पशन फिर 20 लाख का नहीं मिलेगा, ओनली 13 लाख का मिलेगा। मींस पहले जितना आप एग्जेम्पशन ले चुके हो वो आप 20 लाख में से लेस कर दीजिए और बाकी वाला जो है वो ही अमाउंट यहां पे आप कंसिडर करेंगे। You got my point और not? Yes. Now next part is related to the pension. Pension क्या होता है? देखो नॉर्मली पेंशन क्या होती है जो हर महीने मिलती है रिटायरमेंट के बाद, दैट इज आपको जो लगता है पेंशन वो पेंशन, ठीक है। तो देखो पेंशन दो तरीके की हो सकती है, एक होती है अनकम्यूटेड पेंशन और एक होती है कम्यूटेड पेंशन। अनकम्यूटेड पेंशन का मतलब होता है मंथली पेंशन। जो मंथली पेंशन मिलती है ना, जो मंथली पेंशन मिलती है that is called uncommuted pension. Uncommuted pension और मंथली पेंशन है ना, वो सबके लिए टैक्सेबल है। Means it is taxable for all employee, भले government employee, non government employee, सबके लिए टैक्सेबल है। लेकिन सर अगर कम्यूटेड पेंशन मींस आप एक साथ में लमसम करा लेते हो, आप बोलते हो कि पेंशन हमको हर महीने नहीं चाहिए, आप एक काम करिए उसको लमसम में एक साथ में हमको पेंशन दे दीजिए, that is called commuted pension. तो कम्यूटेड पेंशन अगर मान लो गवर्नमेंट एम्प्लॉय को मिलती है, गवर्नमेंट एम्प्लॉय तो दामाद जी है करके, ठीक है, गवर्नमेंट एम्प्लॉय को अगर कम्यूटेड पेंशन मिलती है ना तो उसके लिए पूरा एग्जेम्प्ट है, कुछ भी टैक्सेबल नहीं है ड्यू टू सेक्शन 10(10A करके। 10(10A करके सेक्शन है, उसमें कम्यूटेड पेंशन अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय को मिली तो पूरा एग्जेम्प्ट है। लेकिन अगर commuted pension non government employee को मिली तो उसमें एग्जेम्पशन मिलता है 10(10A में, बट कितना एग्जेम्पशन मिलता है पता है, उसमें आपको देखना पड़ेगा ग्रेचुइटी मिल रहा है या नहीं मिल रहा। अगर ग्रेचुइटी मिल रहा है, employee also receive the gratuity, employee को ग्रेचुइटी भी मिला है तो उस केस में एग्जेम्पशन मिलेगा कितना पता है, टोटल पेंशन का वन थर्ड, टोटल पेंशन का वन थर्ड है वो एग्जेम्पशन मिलेगा। बट अगर आपको ग्रेचुइटी नहीं मिल रहा है तो एग्जेम्पशन ज्यादा मिलना चाहिए, तो टोटल पेंशन का वन हाफ है वो आपको एग्जेम्पशन मिलेगा। तो देखो पेंशन के केस में वापस से रिवाइज करते हैं, पेंशन अगर आपको अनकम्यूटेड पेंशन मिलता है मींस मंथली पेंशन मिलता है तो वो पूरा टैक्सेबल है ऑल एम्प्लॉय के लिए। लेकिन आपको अगर पेंशन कम्यूट करवा लेते हो, एक साथ में लमसम आप कोई पेंशन ले लेते हो तो उसमें दो पार्ट, गवर्नमेंट एम्प्लॉय है पूरा एग्जेम्प्ट हो जाएगा। लेकिन अगर अदर एम्प्लॉय है तो उसमें दो पार्ट होता है कि क्या आपको ग्रेचुइटी मिलता है या नहीं मिलता। अगर ग्रेचुइटी मिलता है तो आपको एग्जेम्पशन थोड़ा कम मिलेगा, कितना, टोटल पेंशन का वन थर्ड। बट अगर ग्रेचुइटी नहीं मिलता तो आपको टोटल पेंशन का वन है, वन हाफ है वो आपको एग्जेम्पशन मिल जाएगा। अब यहाँ टोटल पेंशन का मतलब होता है total pension, means commuted uncommuted दोनों को मिला के जो टोटल पेंशन बनता है ना, वो एग्जामिनर आपको कैसे देगा पता है कि आपको फाइव लाख का पेंशन मिल रहा है फिफ्टी परसेंट के लिए, तो फाइव लाख का आपने कम्यूटेशन कराया फिफ्टी परसेंट के लिए, तो फाइव लाख तो आपको मिल रहा है, तो फाइव लाख का वन, वन टू या वन थर्ड नहीं करना है आपको, फाइव लाख है वो फिफ्टी परसेंट के लिए है तो हंड्रेड परसेंट के लिए कितना होगा, टेन लाख होगा, मींस हंड्रेड परसेंट के लिए टेन लाख होगा। टेन लाख का जो भी वन थर्ड या वन टू है उतना आपका क्या हो जाएगा, एग्जेम्प्ट हो जाएगा। You got my point और नॉट? यस। एक होता है leave salary. Sir leave salary क्या होता है कि आप अगर छुट्टी नहीं लेते हैं और छुट्टी नहीं लेते हैं तो उस केस में क्या होता है, आपकी लीव अन लाइक एक्यूमुलेटेड होती जाती है, तो उसको आप एनकैश करा सकते हैं और वो encashment of the unutilised leave उसी को बोलते हैं लीव सैलरी। लीव सैलरी के केस में ध्यान रखना, अगर लीव सैलरी अगर आपको एम्प्लॉयमेंट के अंदर ही मिल जाता है, मींस आपकी जॉब चल रही है और आप लीव सैलरी ले लेते हैं तो उस केस में it is taxable for all employ, सबके लिए टैक्सेबल हो जाएगा। लेकिन लीव सैलरी अगर आप रिटायरमेंट के टाइम पे लेते हैं तो क्या होगा, अगर आप रिटायरमेंट के टाइम पे लेते हैं दो पार्ट, अगर आप दामाद जी है मींस गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो पूरा एग्जेम्प्ट हो जाएगा अंडर सेक्शन टेन टेन डबल ए, टेन टेन डबल ए में पूरा एग्जेम्प्ट हो जाएगा। लेकिन अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं है, अदर एम्प्लॉय है तो उस केस में एग्जेम्पशन मिलता है, बट बेटा विच एवर इज लोअर, चार पॉइंट है, चार में से विच एवर इज लोअर वाला एग्जेम्पशन मिलेगा। तो नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय रिटायरमेंट के टाइम पे लीव सैलरी मिलता है, एग्जेम्पशन कितना मिलेगा उसमें बेटा आपको ध्यान रखना है, सबसे पहला leave credit multiply by average salary per month. पहला क्या है, leave credit multiply by average salary per month. दूसरा टेन month multiply by average salary per month. तीसरा एक्चुअल अमाउंट रिसीव्ड और चौथा maximum three lakh, whichever is lower है उतने का आपको एग्जेम्पशन मिलेगा। एग्जेम्पशन कितना मिलेगा देखो, नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय रिटायरमेंट के टाइम पे लीव सैलरी मिलता है, कितना एग्जेम्पशन मिलेगा? Leave credit multiply by average salary per month. दूसरा 10 month multiply by average salary per month, तीसरा आपका एक्चुअल अमाउंट रिसीव्ड, और चौथा maximum 3 lakh which ever is lower है उतने का एग्जेम्पशन मिल जाएगा। अब एक चीज समझना, यहां पे सर क्वेश्चन ये आता है कि पहले तो आप एवरेज सैलरी पर मंथ बताओ, एवरेज सैलरी पर मंथ क्या होता है? तो average salary per month means last के 10 मंथ की सैलरी। लास्ट का 10 मंथ कहां से लोगे पता है? जिस दिन रिटायर हुआ ना उस, उस दिन से एग्जैक्टली पीछे के 10 मंथ। सपोज रिटायर हुआ कोई पर्सन 16 मार्च को, तो भैया आपका 15 मार्च जो है उसके पीछे के 10 मंथ का आपको एवरेज सैलरी लेनी है, basic salary, DA in terms and turnover commission का एवरेज। सो जब वो रिटायर हुआ उसके एग्जैक्टली पीछे के 10 मंथ का आपको एवरेज लेना है, basic salary plus DA in terms plus turnover commission का लास्ट के 10 मंथ का एवरेज ले लो, that is called average salary per month. लेकिन सर लीव क्रेडिट कैसे निकालेंगे? तो बड़ा सिंपल है, लीव क्रेडिट में आपको लीव अलाउड कितनी थी माइनस लीव टेकन कितनी है, लीव अलाउड कितनी थी माइनस कर दीजिए लीव टेकन, तो आपको मिल जाएगा लीव क्रेडिट। लेकिन एक चीज ध्यान रखना, यहां पे लीव क्रेडिट आपको मंथ्स में लेना है। जैसे फॉर एन एग्जांपल आपको दे रखा है कि लीव क्रेडिट 120 डेज का है, तो 120 डेज नहीं लिखेंगे आप, यहां पे 120 डेज को मंथ में कन्वर्ट करेंगे और 120 डेज को आप मंथ में कन्वर्ट करते हैं तो आपके 4 मंथ हो जाते हैं। तो आप लिखेंगे 4 month multiply by average salary per month. लेकिन एक चीज समझना, यहां पे लीव क्रेडिट निकालते टाइम आपको मैंने क्या बोला, आप लोगे क्या, allowed leave minus leave taken. अब ध्यान रखना, लीव क्रेडिट कैलकुलेट करते टाइम हर कंप्लीटेड ईयर के लिए मैक्सिमम आपको 1 मंथ का लीव अलाउ हो सकता है, उससे ज्यादा नहीं। इनकम टैक्स लॉ बोलता है कि हर कंप्लीटेड ईयर के लिए, जैसे फॉर एन एग्जांपल किसी एम्प्लॉय ने जो, अ, सर्विस कंप्लीट की थी वो 20 इयर्स की, की थी, तो 20 इयर्स के लिए यहां पे लीव अलाउड जो है ना वो 20 इयर्स, तो पर ईयर के लिए कितना हो सकता है, मैक्सिमम 30 डेज का हो सकता है। तो 20 मल्टीप्लाई बाय आपका 30 डेज, इट मींस आपको मैक्सिमम कितना हो सकता है, 600 डेज का आपको लीव है वो अलाउ हो सकता है। माइनस मान लो 480 डेज का आपने लीव लिया था तो उसमें से 120 डेज है वो आपका लीव क्रेडिट हो जाएगा, मींस 4 मंथ है वो आपका लीव क्रेडिट यहाँ पे आ जाएगा। तो ध्यान रखना यहाँ पे लीव क्रेडिट का मतलब क्या होता है, leave allowed minus leave taken. लेकिन जब आप लीव अलाउड लेते हैं ना तो उसमें मैक्सिमम 30 डेज लेना है फॉर द कंप्लीटेड ईयर। जितने ईयर का आपने सर्विस कंप्लीट किया है उसका मैक्सिमम हर ईयर का 30 डेज से ज्यादा लीव अलाउ नहीं हो सकता। तो देखो मैंने क्या बोला, ऑल पीपल पे अटेंशन, हम बात कर रहे हैं लीव सैलरी की। अगर लीव सैलरी आपको ड्यूरिंग द एम्प्लॉयमेंट मिल जाता है पूरा टैक्सेबल होगा, लेकिन रिटायरमेंट के टाइम पे मिलता है, अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो पूरा एग्जेम्प्ट हो जाएगा, अदर एम्प्लॉय है तो क्या होगा, विच एवर इज लोअर। चार पॉइंट है, चार में से विच एवर इज लोअर। सबसे पहला leave credit multiply by average salary per month, दूसरा 10 month multiply by average salary per month, तीसरा एक्चुअल अमाउंट रिसीव्ड और चौथा maximum 3 lakh, which ever is lower है उतने का एग्जेम्पशन मिल जाएगा। एवरेज सैलरी पर मंथ में आपको क्या करना है, जिस डेट को रिटायर हुआ उसके एग्जैक्टली पीछे के 10 महीने का basic plus DA in terms plus turnover commission का आपको एवरेज लेना है। और यहां लीव क्रेडिट कैसे निकालेंगे, allowed leave minus leave taken, और अलाउड कितना होगा, हर कंप्लीटेड ईयर के लिए 30 डेज का लीव ही अलाउ हो सकता है।
अब एक चीज समझना, नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं, that is related to the VRS, voluntary retirement compensation. अगर कोई असेसी जो है उसको वीआरएस ले लेता है, जो एम्प्लॉय है वो एम्प्लॉय वीआरएस ले लेता है, वीआरएस का मतलब अपनी मर्जी से रिटायर हो जाता है, that is called voluntary retirement compensation. उसको कंपनी पैसा भी देती है, तो उसमें एग्जेम्पशन मिलती है टेन टेन सी में। और ये एग्जेम्पशन कितनी मिलती है, तो एग्जेम्पशन मिलेगी 4.4 में से विच एवर इज लोअर। सबसे पहला अमाउंट तो ये कि आप एक काम करिए, सैलरी पर मंथ लीजिए, और सैलरी पर मंथ का मतलब जब वो रिटायर हुआ उस टाइम उसका बेसिक सैलरी कितना था प्लस डीए इन टर्म्स कितना है और turnover commission. Salary per month में मतलब रिटायर हुआ उस टाइम पे उसका basic salary plus DA in terms plus turnover commission लेंगे। तो salary per month multiply by 3 month करिए, तो मल्टीप्लाई बाय 3 मंथ किया, इसका मतलब मैं बोल दूँ 3 मंथ सैलरी, रिटायर हुआ उस टाइम पे जो सैलरी थी 3 मंथ का सैलरी, और सैलरी में क्या आएगा, basic plus DA in terms plus turnover commission. Multiply करिए number of year of completion of service, कितने साल की सर्विस कंप्लीट की है उसने, यहां पे फ्रैक्शन आपको इग्नोर करना है। मींस अगर 20 इयर्स और 9 मंथ दे रखा है आपको 20 इयर्स ही लेना है। इसका मतलब क्या हुआ, देखो इसको समझने की कोशिश करो कि सैलरी पर मंथ, अभी का सैलरी कितना है, मल्टीप्लाई बाय 3, तो 3 मंथ का सैलरी हो गया, और multiply by number of years of completion of service, indirectly मैं ऐसे बोलूं जितने साल की सर्विस कंप्लीट हुई हर साल के लिए 3 मंथ का सैलरी, हर साल के लिए फॉर एवरी ईयर 3 मंथ का सैलरी, इन सिंपल वर्ड ऐसा बोल सकता हूं। तो आप कैसे कर सकते हैं कि 3 मंथ का salary, 3 month salary multiply by number of years of completion of service. दूसरा क्या लेने का, सैलरी पर मंथ मींस अभी का जो सैलरी है multiply by number of remaining month of the service, कि अगर वो जॉब पे आता तो कितने मंथ और बाकी थे उसके रिटायरमेंट में। जैसे फॉर एन एग्जांपल आपको एग्जामिनर ऐसे देगा कि सपोज उसके 60 मंथ है वो पेंडिंग थे, या 60 मंथ पेंडिंग थे तो उसको आप 5 इयर्स भी बोल सकते हैं करके, ठीक है। तो 5 इयर्स का सर्विस पेंडिंग था तो दैट इज द 60 मंथ, तो आप क्या करेंगे salary per month multiply by 60 से मल्टीप्लाई कर देंगे। तीसरा एक्चुअल अमाउंट रिसिप्ट, और चौथा जो है that is the 5 lakh whichever is lower. तो मैंने क्या बोला, वीआरएस कंपनसेशन। वीआरएस कंपनसेशन है जब भी आपको मिलता है उसमें एग्जेम्पशन मिलती है। एग्जेम्पशन कितनी मिलेगी, तो देखो salary per month multiply by 3 month multiply by number of years of completion of service. दूसरा salary per month multiply by number of month of remaining service. तीसरा क्या है, एक्चुअल अमाउंट रिसीव्ड, और चौथा maximum 5 lakh whichever is lower है उतने का आपको एग्जेम्पशन मिल जाएगा। एक कंसेप्ट आता है रिट्रेंचमेंट कंपनसेशन। अब ये रिट्रेंचमेंट कंपनसेशन क्या होता है कि अगर कोई असेसी को रिट्रेंच किया जाता है तो उस टाइम पे क्या होता है, रिट्रेंचमेंट मतलब उसको निकाला जाता है, तो वहां पे क्या होता है कि बेसिकली इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट के हिसाब से उसको कंपनसेशन मिलता है। तो उस कंपनसेशन में भी आप एग्जेम्पशन ले सकते हैं। एग्जेम्पशन कितना ले सकते हैं पता है कि जो भी आपका इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट के हिसाब से कंपनसेशन रहेगा और maximum 5 lakh whichever is lower का एग्जेम्पशन मिल जाएगा। तो compensation as per the industrial dispute act और maximum 5 lakh rupees whichever is lower है उतने का एग्जेम्पशन मिलेगा। लेकिन ये compensation as per industrial dispute act निकालते कैसे है, तो उसके लिए फॉर्मूला रहता है 15 डिवाइड बाय 26।
Half month multiply by average salary of last three month, means last three month का एवरेज सैलरी कितना है वो आप ले लीजिए, और multiply by number of years of completion of service. यहां पे फ्रैक्शन अगर सिक्स मंथ से ज्यादा है तो आपको राउंडेड ऑफ करना है, यहां पे फ्रैक्शन अगर सिक्स मंथ से ज्यादा है तो आपको राउंडेड ऑफ करना है, जैसे अपन पोगा एम्प्लॉय में करते थे वैसे। अब यहां पे सैलरी में क्या लेना है, basic plus DA in terms plus turnover commission. देखो सैलरी में मैक्सिमम जगह यही डेफिनेशन है, basic plus DA in terms plus turnover commission है, यही आपकी डेफिनेशन रहेगी सैलरी पर मंथ की करके, ठीक है। तो देखो basic plus DA in terms plus turnover commission, last के थ्री मंथ का एवरेज ले लीजिए 15 divide by 26 and multiply by number of years of completion of service, और फ्रैक्शन अगर सिक्स मंथ से ज्यादा का है तो आपको यहां पे राउंडेड ऑफ करना है, that is called your retrenchment compensation का एग्जेम्पशन। अब आगे चलते हैं हम अलाउंसेस पे। तो यहां पे कुछ अलाउंसेस मिलते हैं। अब एक चीज समझना, ये अलाउंसेस क्या होते हैं कि मंथली आपको कुछ ना कुछ फिक्स अमाउंट मिलेगा, भले आप खर्चा करो या ना करो आपको अलाउंस मिलेगा, that is children hostel allowance, children education allowance and all. तो this is called your allowances. अब अलाउंसेस को आप ऐसे याद रखेंगे, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले एक काम करते हैं कि यहाँ पे पहला वाला जो कम्यूटेशन है और दूसरा वाला चिल्ड्रन एजुकेशन चिल्ड्रन हॉस्टल है, ये सी से चालू हो रहा है, तो अपन इसके लिए सी लिख लेते हैं, ठीक है। तो सी के आपके तीन पार्ट हो गए। उसके बाद में आपका यू, यू लिख लेता हूं, टी, टी लिख लेता हूं और ए को एल, तो इसको कुत्ता बोल सकता हूं, सी यू टी ए, कुत्ता करके, ठीक है। और यहां पे मैं लिख रहा हूं टी सी उधर है, है मींस एच आर ए करके, ठीक है। तो देखो आप इसको ऐसे याद रखेंगे, अलाउंसेस में कुत्ता टी सी उधर है, कुत्ता टीसी उधर है, कुत्ता में सी तीन है करके, ठीक है। सबसे पहला कौन सा, कम्यूटेशन अलाउंस। कम्यूटेशन का मतलब होता है ट्रांसपोर्ट अलाउंस, ऑफिस से घर पे, घर पे ऑफिस करके, ठीक है। ये डिडक्शन यहां पे एग्जेम्पशन मिलता है, इस कम्यूटेशन अलाउंस का एग्जेम्पशन सिर्फ किसको मिलता है पता है, हैंडीकैप्ड एम्प्लॉय को। अगर कोई एम्प्लॉय हैंडीकैप्ड है तो उसको यहां पे एग्जेम्पशन मिलता है कितना, 3200 पर मंथ, मैक्सिमम 3200 पर मंथ का एग्जेम्पशन मिलेगा। जैसे उसको कम्यूटेशन अलाउंस मिला 5000 तो उसमें से 3200 एग्जेम्प्ट हो जाएगा, बाकी है वो टैक्सेबल होगा per month 3200 per month commutation allowance. तो कम्यूटेशन अलाउंस का एग्जेम्पशन है वो सिर्फ किसको मिलता है, जो हैंडीकैप्ड एम्प्लॉय है, ब्लाइंड है, तो उसी को मिलता है, बाकी किसी को नहीं मिलता। अब एक और चीज समझना, दूसरा सी है चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस। तो चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस का एग्जेम्पशन मिलेगा maximum 100 per child per month, maximum 2 child. क्या बोला, maximum 100 per month per child, maximum 2 child. उसके बाद आपका children hostel allowance 300 per month per child, maximum 2 child, 300 per month per child, maximum 2 child. तो सी में तीन आ गए। सबसे पहला कम्यूटेशन अलाउंस करके कम्यूटेशन अलाउंस का एग्जेम्पशन मिलेगा किसको, हैंडीकैप्ड को मिलेगा, सिर्फ एंड सिर्फ दिव्यांग एम्प्लॉय को मिलेगा। और कितना मिलेगा पता है, 3200 पर मंथ, 3200 पर मंथ। उसके बाद children education allowance 100 per month per child, maximum 2 child. Children hostel allowance 300 per month per child, maximum 2 child. तो कुत्ता में यू मतलब अंडरग्राउंड अलाउंस, ये अंडरग्राउंड अलाउंस है वो उनको मिलता है जो माइंस में वगैरह काम करते हैं। मैक्सिमम 800 पर मंथ का एग्जेम्पशन मिलेगा, मैक्सिमम 800 पर मंथ का एग्जेम्पशन मिलेगा।
उसके बाद ट्राइबल एरिया अलाउंस, जो ट्राइबल एरियाज है, ट्राइबल एरियाज में जो एम्प्लॉय जॉब करते हैं उनको ट्राइबल एरिया अलाउंस मिलता है, मैक्सिमम 200 पर मंथ का एग्जेम्पशन मिल जाएगा। उसके बाद ए का मतलब होता है allowances to the employ of the transport undertaking. जो ट्रांसपोर्ट अंडरटेकिंग में काम करते हैं उनको क्या होता है कि लाइक जो ड्राइवर कंडक्टर वगैरह होते हैं जो ट्रांसपोर्ट अंडरटेकिंग में काम करते हैं उनको अलाउंस मिलता है, तो उसका एग्जेम्पशन कितना मिलेगा कि जितना उनको अमाउंट मिला मल्टीप्लाई बाय 70% और 10,000 per month whichever is lower. तो जितना उनको अलाउंस मिला उसका 70% और 10,000 per month whichever is lower, जितना अलाउंस मिला उसका 70% और 10,000 per month whichever is lower. तो एक बात बताओ, यहां कुत्ता की लिमिट है, कुत्ता की लिमिट है, ये लिमिट दे रखी है, तो सी में पहले वाला का 3200 पर मंथ ओनली दिव्यांग के लिए मिलेगा करके, ठीक है। उसके बाद में children education allowance 100 per month per child maximum 2 child, hostel 300 per month per child maximum 2 child. उसके बाद में underground 800 per month, tribal area 200 per month और allowances for employ of transport undertaking के लिए जितना अमाउंट मिलता है उसका 70% और 10,000 per month whichever is lower. अब एक बात समझना, ये टीसी उधर करके, ठीक है, ये टीसी उधर क्या है? तो टी का मतलब travelling on tour allowance, C का मतलब कन्वेंस अलाउंस, यू का मतलब यूनिफॉर्म अलाउंस, डी का मतलब डेली अलाउंस, एच का मतलब हेल्पर अलाउंस और आर का मतलब research allowance या जिसको आप एकेडमी अलाउंस भी बोल सकते हैं। अब एक बात समझना, ये जो अलाउंसेस होते हैं ना ये एग्जेम्प्ट उतने होंगे जितना आपने एक्चुअल में खर्चा किया। मींस जितना आपने एक्चुअल में खर्चा किया ना उतने एग्जेम्प्ट होंगे। जैसे फॉर एन एग्जांपल आपको अलाउंस मिला 20,000 का, आपने खर्चा 15,000 किया तो 15,000 एग्जेम्प्ट हो जाएगा, बाकी 5,000 टैक्सेबल हो जाएगा। तो जितना आपने खर्चा किया उतना एग्जेम्प्ट होगा और बाकी वाला टैक्सेबल होगा। तो देखो मैंने क्या बोला, टीसी उधर, टीसी उधर में क्या क्या आएगा, travelling on tour allowance, conveyance allowance, uniform allowance, daily allowance, helper allowance and research allowance. इसमें जितना आप एक्चुअल में एक्सपेंडिचर करोगे उस पर्पस के लिए उतना एग्जेम्प्ट हो जाएगा, बाकी वाला टैक्सेबल हो जाएगा। उसके बाद कुत्ता टीसी उधर है, सो है मींस एचआरए। एचआरए का एग्जेम्पशन मिलता है, एचआरए का एग्जेम्पशन कितना मिलता है, तो एचआरए का एग्जेम्पशन आपको 1013 ए में मिलता है। कितना मिलेगा, तीन में से विच एवर इज लोअर। पहला तो 40 या 50% ऑफ आपका सैलरी, 40 और 50% ऑफ सैलरी, दूसरा एक्चुअल अमाउंट रिसीव्ड और तीसरा rent paid minus 10% of salary. और यहां सैलरी का मतलब होता है basic plus DA in terms plus turnover commission. क्या बोला मैंने, basic plus DA in terms plus turnover commission है, वो आपका सैलरी का मतलब होगा। तो देखो सबसे पहला 40 और 50% ऑफ सैलरी, सर 40% कहां 50% कहां। अब एक बात समझना, जब भी आप मुंबई दिल्ली, मुंबई दिल्ली चेन्नई और कोलकाता जो चार मेट्रोज है वहां पे रहते हो तो 50% ऑफ सैलरी, और बाकी किसी भी सिटी में रहते हो तो उस केस में आपका 40% ऑफ सैलरी। तो मैंने क्या बोला, देखो सबसे पहला आप क्या करेंगे, 40 और 50% ऑफ सैलरी, दूसरा एक्चुअल अमाउंट रिसीव्ड और तीसरा rent paid minus 10% of salary, whichever is lower है उतने का आपको एग्जेम्पशन यहां पे मिल जाएगा 1013 ए में। अब एक और चीज समझना, इसके अलावा कोई भी अलाउंसेस आपको मिलते हैं ना वो सब टैक्सेबल है। इसके अलावा कोई भी अलाउंसेस आपको मिलते हैं, ऑल अदर अलाउंसेस है वो आपके पूरे टैक्सेबल हो जाएंगे, उसमें कोई भी एग्जेम्पशन नहीं मिलेगी। एक एंटरटेनमेंट अलाउंस होता है जिसका एक डिडक्शन मिलता है सेक्शन 16 में, जिसको अपन नोट नंबर 16 में पढ़ेंगे करके, ठीक है। चलिए अब अपन अगला नोट पढ़ते हैं, that is related to the provident fund.
सबसे पहला स्टैट्यूटरी प्रोविडेंट फंड। अब एक बात समझना, स्टैट्यूटरी प्रोविडेंट फंड या जिसको मैं एसपीएफ बोलूंगा, इसका मतलब होता है ये गवर्नमेंट कंपनीज पे लगता है। जितनी भी गवर्नमेंट कंपनीज है, जैसे इंडियन रेलवे है, वहां पे एसपीएफ लगता है, वहां पे जो एम्प्लॉइज है उनके लिए एसपीएफ होता है, स्टैट्यूटरी प्रोविडेंट फंड। अब एक बात समझना, जो एसपीएफ होता है ना, एसपीएफ में एक चीज समझना, एम्प्लॉय का जो कंट्रीब्यूशन रहता है, एम्प्लॉय जो कंट्रीब्यूट करता है उसको आपको इग्नोर करना है। क्यों इग्नोर करना है? क्योंकि एम्प्लॉय जो कंट्रीब्यूट करेगा वो ऑब्वियसली टैक्स भरने के बाद ही करेगा। जैसे एम्प्लॉय का सैलरी है for an example ten lakh rupees, तो वो टेन लाख में टैक्स भरेगा, अब उसमें से ही वो कंट्रीब्यूट करेगा तो कोई वापस टैक्सेबल थोड़ी हो जाएगा। तो एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन है उसको इग्नोर करना। लेकिन एक चीज समझना, एसपीएफ में अगर एम्प्लॉय ने कुछ भी कंट्रीब्यूट किया है तो उसको एटीसी में डिडक्शन मिल जाएगा। उसके बाद में जो एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन होता है ना एसपीएफ में, वो पूरा एग्जेम्प्ट है। एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन एसपीएफ में होता है वो पूरा एग्जेम्प्ट है, एज वेल एज द उसका जो इंटरेस्ट आता है ना वो इंटरेस्ट भी पूरा एग्जेम्प्ट है। जो एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन, एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन, उस पर जो इंटरेस्ट एवरी ईयर अक्रूड होगा वो इंटरेस्ट पूरा एग्जेम्प्ट हो जाएगा, और लमसम जो पैसा मिलता है at the time of retirement वो भी पूरा एग्जेम्प्ट है। तो कुल मिला के एसपीएफ जो है उसमें सब एग्जेम्प्ट है। एक तो एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन इग्नोर करना है, एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन एग्जेम्प्ट है, इंटरेस्ट आएगा वो एग्जेम्प्ट है, और रिटायरमेंट के टाइम पे जो भी पैसा मिलेगा वो भी पूरा एग्जेम्प्ट हो जाएगा। नेक्स्ट पार्ट आता है रिकॉग्नाइज प्रोविडेंट फंड या जिसको आरपीएफ बोलते हैं। अब एक बात समझना, ये रिकॉग्नाइज प्रोविडेंट फंड या जो आरपीएफ होता है वो क्या होता है कि प्रोविडेंट फंड होता है जिसका रिकॉग्निशन ले रखा होता है। मींस इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से इनकम टैक्स कमिश्नर या जो सीसीआईटी या सीआईटी होते हैं वो इसका रिकॉग्नाइज करते हैं कि ये रिकॉग्नाइज्ड है। मींस यहां से अप्रूवल ले रखा होता है, उसको अपन बोलते हैं रिकॉग्नाइज प्रोविडेंट फंड। अब एक बात समझना, आरपीएफ में जब भी कंट्रीब्यूशन करते हैं ना तो एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन है उसको तो आपको इग्नोर करने का, क्योंकि उसने ऑलरेडी टैक्स भरने के बाद ही डाला होगा, लेकिन इसका एटीसी में एम्प्लॉय को डिडक्शन मिलेगा। लेकिन जो एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन है ना वो एग्जेम्प्ट तो होता है, लेकिन कितना, up to twelve percent of the salary. जितना एम्प्लॉय का सैलरी है उसका अप टू ट्वेल्व परसेंट तक एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन है वो एग्जेम्प्ट होता है। और सैलरी में क्या लेंगे, या basic plus DA in plus DA in terms plus turnover commission. तो मैंने क्या बोला, एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन है वो एग्जेम्प्ट होता है up to twelve percent of salary, और सैलरी में क्या लेंगे, basic plus DA in terms plus turnover commission है वो अपन लेंगे। अब एक चीज समझना, जो इंटरेस्ट आता है ना वो interest up to nine point five percent per annum तक एग्जेम्प्ट है, उसके ऊपर वाला टैक्सेबल होगा। तो देखो मैंने क्या बोला, आरपीएफ एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन इग्नोर, एम्प्लॉयर का contribution exempt up to twelve percent of salary, interest nine point five percent per annum है उतना आपका एग्जेम्प्ट हो जाएगा, उसके ऊपर वाला टैक्सेबल होगा। और जो रिटायरमेंट के टाइम पे पैसा मिलता है ना, वो रिटायरमेंट के टाइम पे पैसा मिलता है आरपीएफ से, वो पूरा एग्जेम्प्ट है। लेकिन उसमें कंडीशन यह है कि आरपीएफ का पैसा जो मिलेगा वो एग्जेम्प्ट तभी होगा जब एम्प्लॉय ने एटलीस्ट फाइव इयर्स या उससे ज्यादा के लिए सर्विस रेंडर्ड की है। मींस एटलीस्ट फाइव इयर्स तक सर्विस रेंडर्ड की है तो ही एग्जेम्प्ट होता है, फाइव इयर्स से कम सर्विस रेंडर्ड की है तो जो जो पहले एग्जेम्पशन लिया था ना उतना वाला अमाउंट अब टैक्सेबल हो जाएगा at the time of retirement. लेकिन एक चीज समझना, फाइव इयर्स से कम सर्विस रेंडर्ड की है तो भी तीन केसेस में एग्जेम्पशन मिल जाएगी। कब? या तो कोई एम्प्लॉयर का बिजनेस क्लोज डाउन हो जाता है, जो एम्प्लॉयर है वो एम्प्लॉयर का बिजनेस है वो शट डाउन हो जाता है, क्लोज डाउन हो जाता है, या एम्प्लॉय रिटायर हो रहा है due to the ill health, means उसकी हेल्थ सपोर्ट नहीं कर रही, या फिर जब एम्प्लॉय रिटायर हो रहा है वो इस इंस्ट्रक्शन के साथ हो रहा है कि उसका जो भी आरपीएफ का बैलेंस है वो नए एम्प्लॉयर के आरपीएफ में ट्रांसफर कर दे। मींस अगर पुराने एम्प्लॉयर को ये बोलता है कि जो मेरे आरपीएफ का बैलेंस है उसको नए एम्प्लॉयर के आरपीएफ में ट्रांसफर कर दे, अगर ऐसा बोलता है या फिर वो बोलता है कि इसको एनपीएस में ट्रांसफर कर दे, एनपीएस जो अंडर सेक्शन 80 सीसीडी वाला रहता है उस एनपीएस में न्यू पेंशन स्कीम में ट्रांसफर कर दे, तो उस केस में यहां पे एम्प्लॉय को कोई भी टैक्सेबल नहीं होगा, इवन पांच साल का सर्विस उसने रेंडर्ड नहीं किया है। अब एक चीज समझना, इस बार एक अमेंडमेंट आया और अमेंडमेंट ये बोलता है कि देखो एक बात बताऊं मैं आपको, यहां पे आरपीएफ में जो इंटरेस्ट आता है ना वो इंटरेस्ट 9.5% तक एग्जेम्प्ट है। मींस जो भी आपका एक्यूमुलेटेड बैलेंस रहेगा उस पर 9.5% तक इंटरेस्ट है वो एग्जेम्प्ट होता है। एज वेल एज द जो आपका ये एसपीएफ वाला इंटरेस्ट है वो तो पूरा ही एग्जेम्प्ट है। यहां पे इस बार एक अमेंडमेंट किया और लॉ मेकर्स बोलते हैं कि एम्प्लॉय ने जो खुद का कंट्रीब्यूशन किया है ना, एम्प्लॉय का ओन कंट्रीब्यूशन, जो एम्प्लॉय का ओन कंट्रीब्यूशन है उस पर इंटरेस्ट एग्जेम्प्ट होता है। लेकिन एक चीज समझना, यहां पे अगर एम्प्लॉय ने टू लाख फिफ्टी थाउजेंड से ज्यादा कंट्रीब्यूट किया ना, तो टू लाख फिफ्टी थाउजेंड तक का कंट्रीब्यूशन पे जो इंटरेस्ट रहेगा वो एग्जेम्प्ट होगा, और टू लाख फिफ्टी थाउजेंड से जितना ज्यादा कंट्रीब्यूशन है उस एक्सेस कंट्रीब्यूशन पे जो भी इंटरेस्ट रहेगा वो टैक्सेबल होगा। यहां पे मैं बात कर रहा हूं एम्प्लॉय के कंट्रीब्यूशन की, कि जो एम्प्लॉय है वो एम्प्लॉय जो कंट्रीब्यूट करता है किसमें, एसपीएफ में या आरपीएफ में, तो एसपीएफ आरपीएफ में अगर उसने कंट्रीब्यूशन किया और वो टू लाख फिफ्टी थाउजेंड से ज्यादा है पर एनम, सो टू लाख फिफ्टी थाउजेंड से जितना भी ज्यादा वाला कंट्रीब्यूशन रहेगा ना, उस ज्यादा वाले कंट्रीब्यूशन पे जो भी इंटरेस्ट रहेगा वो इंटरेस्ट टैक्सेबल हो जाएगा। टू लाख फिफ्टी थाउजेंड तक कंट्रीब्यूशन पे जो भी इंटरेस्ट आएगा वो उसके लिए एग्जेम्प्ट होगा एम्प्लॉय के हाथ में on RPF as well as the SPF. और ये अमेंडमेंट कब से है, फर्स्ट अप्रैल 2021 से। तो इसका मतलब ये हुआ कि फर्स्ट अप्रैल 2021 या उसके बाद में एम्प्लॉय जो खुद का कंट्रीब्यूशन एसपीएफ आरपीएफ में डालता है, अगर उसका टू लाख फिफ्टी थाउजेंड से ज्यादा वाला है तो टू लाख फिफ्टी थाउजेंड वाले कंट्रीब्यूशन पे जो इंटरेस्ट मिलेगा वो इंटरेस्ट एग्जेम्प्ट है, उसके ऊपर वाले कंट्रीब्यूशन पे जो भी इंटरेस्ट मिलेगा वो टैक्सेबल हो जाएगा। अब एक और चीज समझना, अगर ऐसा एम्प्लॉय है जिसके लिए एम्प्लॉयर कोई कंट्रीब्यूशन नहीं करता है, अगर कोई ऐसा एम्प्लॉय है जिसके लिए employer not made any contribution, employer कोई कंट्रीब्यूशन नहीं करता है, तो यहां पे टू लाख फिफ्टी थाउजेंड की जगह जो आपकी लिमिट है वो फाइव लाख हो जाएगी। मींस फाइव लाख तक के कंट्रीब्यूशन पे जो इंटरेस्ट एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन अप टू फाइव लाख तक रहेगा उस पे जो इंटरेस्ट आएगा वो एग्जेम्प्ट है, उसके ऊपर वाले कंट्रीब्यूशन पे जो भी इंटरेस्ट आएगा वो टैक्सेबल है। अब एक और चीज समझना, ये जो अमेंडमेंट है ये अमेंडमेंट एप्लीकेबल है ओनली कंट्रीब्यूशन मेड ऑन और आफ्टर फर्स्ट अप्रैल 2021। उसके पहले के जितने भी कंट्रीब्यूशन थे ना वो भले टू फिफ्टी से ज्यादा थे, टू फिफ्टी से कम थे, उस पर जो इंटरेस्ट आता रहेगा वो एग्जेम्प्ट रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट पार्ट आता है कि sir URPF unrecognised provident fund, ऐसा प्रोविडेंट फंड जिसका रिकॉग्निशन नहीं ले रखा। तो एक बात समझना, जो यूआरपीएफ में जब पैसा डालते हैं तो एम्प्लॉय का जो कंट्रीब्यूशन रहेगा ना वो एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन है उसको इग्नोर करना है। जो एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन रहेगा वो एग्जेम्प्ट है, इंटरेस्ट भी एग्जेम्प्ट है, लेकिन टैक्सेबल कब होता, जब आप रिटायर हो जाते हो। जब आप रिटायर होते हो और यूआरपीएफ से जो भी पैसा मिलेगा तब टैक्सेबल होगा। अगर एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन वापस मिलता है तो उस पर कोई टैक्सेबल नहीं होगा, क्योंकि एम्प्लॉय ने जब पैसा डाला होगा तब उसने ऑलरेडी टैक्स भरने के बाद डाला होगा, तो वही वाला पैसा अगर वापस मिल जाता है तो ऑब्वियसली इसको तो आपको इग्नोर करना है। और एक चीज समझना, यहां एम्प्लॉय जब कंट्रीब्यूट करता है यूआरपीएफ में तो यहां पे एटीसी का डिडक्शन नहीं मिलता। वहां पे एसपीएफ आरपीएफ में जो एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन था उस पर एटीसी का डिडक्शन मिलता है, बट यूआरपीएफ के केस में एटीसी का डिडक्शन नहीं मिलता। अब एक चीज समझना, जो भी उसको लमसम पैसा मिलता है उसमें एम्प्लॉय के कंट्रीब्यूशन तो इग्नोर करोगे। दूसरा, एम्प्लॉय के कंट्रीब्यूशन पे जो भी इंटरेस्ट मिलेगा ये इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में टैक्सेबल होगा, और जो एम्प्लॉयर ने कंट्रीब्यूशन किया था और एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन पे जो भी इंटरेस्ट था वो टैक्सेबल हो जाएगा सैलरी में। बट ये कब टैक्सेबल होता है? जब रिटायर हो जाता है तब। उसके बाद में नेक्स्ट पार्ट पे चलते हैं, सुपर एनुएशन फंड। अब एक बात समझते हैं, ये सुपर एनुएशन फंड वैसा ही होता है जैसा आपका रिकॉग्नाइज प्रोविडेंट फंड होता है। प्रोविडेंट फंड में क्या होता है, एवरी मंथ जाता है। सुपर एनुएशन फंड में आप एनुअली कंट्रीब्यूट करते हो। तो सुपर एनुएशन फंड में एक चीज समझना, जो एम्प्लॉयर, दो तरह के सुपर एनुएशन फंड होते हैं, एक अप्रूव्ड सुपर एनुएशन फंड, एक अनअप्रूव्ड सुपर एनुएशन फंड। अगर अप्रूव्ड सुपर एनुएशन फंड है तो एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन है उसको इग्नोर करो, लेकिन यहां पे आपको एटीसी में डिडक्शन मिल सकता है। यहां पे आप लिख लेना एटीसी में डिडक्शन मिलेगा एम्प्लॉय को अगर अप्रूव्ड सुपर एनुएशन फंड में पैसा डाला। उसके बाद जो इंटरेस्ट आता है ना अप्रूव्ड सुपर एनुएशन फंड पे वो भी एग्जेम्प्ट है, और एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन है वो भी एग्जेम्प्ट है, कितना, up to seven lakh fifty thousand per annum. पूरे साल का मिला के सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड तक एग्जेम्प्ट है। सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड से जितना ऊपर वाला रहेगा वो टैक्सेबल होगा, और रिटायरमेंट के टाइम पे जो भी मिलता है वो पूरा एग्जेम्प्ट हो जाएगा। तो देखो अप्रूव्ड सुपर एनुएशन फंड, एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन इग्नोर करो, आपको एटीसी में डिडक्शन मिल सकता है। इंटरेस्ट है वो एग्जेम्प्ट है, एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन है वो एग्जेम्प्ट होता है, लेकिन कितना, up to seven lakh fifty thousand per annum. अब ये seven lakh fifty thousand per annum but as per section 17 sub section 2 और क्लॉज नंबर 7 में आएगा। अब ये क्या है अभी मैं थोड़ी देर के बाद में आपको बताता हूं। तो अब एक चीज समझना, मैंने क्या बोला, approved superannuation fund, employee contribution ignore करो, एम्प्लॉयर का अप टू सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड और जो इंटरेस्ट है वो एग्जेम्प्ट हो जाएगा और लमसम पैसा मिलेगा वो भी एग्जेम्प्ट होगा। लेकिन अगर अनअप्रूव्ड सुपर एनुएशन फंड है तो ट्रीटमेंट सेम वैसा ही होगा जैसा यूआरपीएफ के केस में होता है, अनरिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड के केस में हो रहा था वैसा ही ट्रीटमेंट होगा अगर अनअप्रूव्ड सुपर एनुएशन फंड है तो। अब बात करते हैं अपन परक्यूजिट की। नेक्स्ट पार्ट पे चलते हैं, परक्यूजिट क्या होता है। तो परक्यूजिट और आपके अलाउंसेस में फर्क होता है। परक्यूजिट तब मिलता है जब एक्चुअल एक्सपेंडिचर होता है, आपको जो फैसिलिटी प्रोवाइड की जाती है that is the called perquisite. But allowances क्या होते हैं, एक्चुअल खर्चा नहीं हुआ तो भी अलाउंस मिलेगा। जैसे मान लो आपको हॉस्टल, चिल्ड्रन हॉस्टल अलाउंस मिल रहा है, चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस मिल रहा है, वो अलाउंसेस आपको मिलते रहेंगे। एचआरए मिल रहा है, भले आप रोड पे रहो तो भी आपको एचआरए मिलता रहेगा। सो अलाउंस आपको मिलता रहेगा, एक्चुअल एक्सपेंडिचर हो या ना हो, लेकिन परक्यूजिट आपको तभी मिलता है जब एक्चुअल एक्सपेंडिचर होता है। या तो आप खर्चा पहले कर लेते हो फिर उसका रीएम्बर्समेंट लेते हो, दैट इज कॉल्ड परक्यूजिट। या बहुत बार क्या होता है, एम्प्लॉयर खुद आपको फैसिलिटी देता है, जैसे आपको कार प्रोवाइड की गई, हाउस प्रोवाइड किया गया, that is called your perquisite. Perquisite है ना, वो एडिशनल बेनिफिट होते हैं, अलाउंसेस होते हैं वो आपके सैलरी का पार्ट होते हैं। मीन जब भी आप जॉब ज्वाइन करते हो तो आपको लिखा होता है यही आपको अलाउंसेस मिलेंगे और परक्यूजिट है वो एडिशनल बेनिफिट्स आपको दिए जाते हैं। अब एक चीज समझना, एक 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 चीज समझेंगे। सबसे पहला आता है लीव ट्रेवल कंसेशन। ये लीव ट्रेवल कंसेशन क्या होता है कि अगर आप इंडिया में घूमने जाना चाहते हो, अगर आप इंडिया में कहीं घूमने जाना चाहते हो तो आपका एम्प्लॉयर बोलता है कि चलो तुम्हारे ट्रेवलिंग का खर्चा मैं दे दूंगा। तो एम्प्लॉयर क्या करता है, ट्रेवलिंग का खर्चा है वो दे देता है। तो उसमें आपको क्या एग्जेम्पशन मिलेगी? आंसर इज यस, टेन फाइव में एग्जेम्पशन मिलेगी। और टेन फाइव में एग्जेम्पशन कितनी मिलती है समझने की कोशिश करना। सबसे पहली चीज, आप ट्रेवल कैसे कर रहे हैं? अगर आप ट्रेवल एयर से कर रहे हैं, मींस फ्लाइट से आप ट्रेवल कर रहे हैं और एम्प्लॉयर ने पैसा दिया है, तो एग्जेम्पशन कितना मिलेगा पता है? जो इकोनॉमिक क्लास का फेयर होता है, जहां आप गए थे वहां इकोनॉमिक क्लास का जो फेयर होता है और actual expenditure whichever is lower है उतने का आपको एग्जेम्पशन मिल जाएगा। और इकोनॉमिक क्लास का फेयर नॉर्मली एयर इंडिया का लेते हैं। तो मैंने क्या बोला कि जो भी आपका इकोनॉमिक क्लास का फेयर है और actual expenditure whichever is lower का डिडक्शन आपको मिल जाएगा, मींस एग्जेम्पशन इतना मिलेगा। लेकिन एक बात समझना, आप कहीं घूमने गए और घूमने जो गए वो किसी और मोड से गए, देखो एयर से नहीं गए आप घूमने, किसी एनी अदर मोड से गए। एनी अदर मोड में आप हो सकता है ट्रेन से गए, हो सकता है बाइक लेके गए, हो सकता है कार से गए, हो सकता है आप बैलगाड़ी से गए, आपकी जो मर्जी थी किसी और मोड से गए, तो उस केस में एग्जेम्पशन मिलेगा। बट एग्जेम्पशन कितना मिलेगा पता है आपको, देखना पड़ेगा जहां आप गए हैं वहां पे क्या रेलवे फैसिलिटी अवेलेबल है या नहीं। अगर वहां पे रेलवे जाती है, रेलवे फैसिलिटी अवेलेबल है, चुक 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 रेलवे फैसिलिटी अवेलेबल है, तो उस केस में एग्जेम्पशन कितनी मिलेगी पता है? जितना आपका एक्चुअल एक्सपेंडिचर हुआ और आपका first class railway AC fare, जो रेलवे का फर्स्ट क्लास का एसी फेयर रहेगा, विच एवर इज लोअर का आपको यहाँ पे एग्जेम्पशन मिल जाएगा। लेकिन आप जहां पे गए वहां मान लो वहां रेलवे फैसिलिटी अवेलेबल ही नहीं, आप कहीं झुमरी तलैया चले गए, वहां रेल जाती ही नहीं है, तो देखना पड़ेगा वहां पे कोई रिकॉग्नाइज बस का ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी अवेलेबल है या नहीं। अगर वहां रिकॉग्नाइज ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी अवेलेबल है तो उस केस में क्या करेंगे, एक्चुअल एक्सपेंडिचर और डिलक्स क्लास का फेयर, जो बस में एक डिलक्स क्लास होता है, डिलक्स क्लास का फेयर विच एवर इज लोअर का एग्जेम्पशन मिल जाएगा। लेकिन एक चीज समझना, अगर वहां पे जहां आप गए थे वहां पे आपका रिकॉग्नाइज ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी भी अवेलेबल नहीं है, तो आप क्या करेंगे, जो एक्चुअल एक्सपेंडिचर है या फिर सिमिलर डिस्टेंस का जो रेलवे का फेयर होता है, फर्स्ट क्लास एसी का fare, first class railway AC का जो फेयर सिमिलर डिस्टेंस का रहेगा, उतने का आपको एग्जेम्पशन यहां पे मिल जाएगा। अब और एक और चीज समझना, यहां लीव ट्रेवल कंसेशन का जो एग्जेम्पशन है वो सिर्फ किसके ट्रेवल के लिए ले सकता है, एक तो एम्प्लॉय का, और एम्प्लॉय के साथ में उसके घर वाले भी जा सकते हैं। लेकिन घर वालों में कौन कौन जा सकता है पता है, स्पाउस, चिल्ड्रन और डिपेंडेंट रिलेटिव। यहां पे एग्जेम्पशन जो एलटीसी का मिलेगा वो किसके ट्रेवलिंग के लिए मिलेगा, एम्प्लॉय के ट्रेवलिंग के लिए, एंड उसके साथ उसके रिलेटिव में कौन कौन आएगा, एक तो स्पाउस, एक चिल्ड्रन और एक डिपेंडेंट रिलेटिव। और डिपेंडेंट रिलेटिव में नियर एंड डियर कौन, मदर फादर ब्रदर सिस्टर। क्या बोलोगे, mother father brother sister. So mother father brother sister है, वही चार लोग है, वो डिपेंडेंट है, वो आप पे डिपेंडेंट रिलेटिव, यहाँ पे चिल्ड्रन एंड स्पाउस है, उन्हीं को लेके आप जा सकते हो घूमने के लिए, उनका एग्जेम्पशन आपको मिल जाएगा। बाकी को अगर लेके गए तो उसका पैसा एम्प्लॉयर ने दिया तो वो पूरा टैक्सेबल होगा। अब यहाँ पे एक और चीज समझना, चिल्ड्रन के केस में आप ये एग्जेम्पशन मैक्सिमम दो बच्चों पे ले सकते हैं अगर वो फर्स्ट अक्टूबर 1998 के बाद बॉर्न हुए। अगर बच्चों का बर्थ है वो फर्स्ट अक्टूबर 1998 के बाद है, फर्स्ट अक्टूबर 1998 के बाद है, तो उसमें मैक्सिमम आप दो बच्चों पे एग्जेम्पशन ले सकते हैं, दो से ज्यादा बच्चों पे एग्जेम्पशन नहीं मिलेगी। लेकिन एक बात समझना, अगर पहली बार आपका एक ही बच्चा हुआ और सेकंड टाइम आपको पता नहीं था कितने बच्चे होंगे, और सेकंड टाइम मान लो आपके ट्विंस हो गए, तो टोटल तीन बच्चे हो गए, आपको एग्जेम्पशन पूरे तीन पे मिल जाएगी, क्योंकि सेकंड टाइम आपको पता नहीं था ना कितने बच्चे होंगे, तो पूरे तीन पे एग्जेम्पशन मिल जाएगी। लेकिन एक बात समझना, पहली बार ही आपके दो बच्चे हो चुके हैं, पहली बार ही आपके ट्विंस हो गए, तो, तो फिर आपको पता है ना भाई कि दो हो गए तो अब रुक जाओ, रुक जाओ, रुक जाना, रुक जाना, जानम रुक जाना, यहां रुक जाओ करके। बट मान लो आपने एक और बच्चा कर लिया तो टोटल यहां पे तीन बच्चे हो गए, एग्जेम्पशन आपको दो पे ही मिलेगी। तो देखो मैंने क्या बोला, अगर पहला वन चाइल्ड था उसके पास मल्टीपल, उसके बाद मल्टीपल बर्थ हो जाते हैं, तो जितने भी मल्टीपल बर्थ है सब पे एग्जेम्पशन मिल जाएगी। लेकिन अगर पहली बार मल्टीपल बर्थ हो चुके हैं उसके बाद में और अगर बच्चे होते हैं तो उस पर एग्जेम्पशन आपको नहीं मिलेगी। ये एलटीसी का जो एग्जेम्पशन है ना, ये आपके हर चार साल के ब्लॉक में चार कैलेंडर ईयर का ब्लॉक होता है, उसमें से दो कैलेंडर ईयर तक आप ये एग्जेम्पशन ले सकते हैं, दो बार आप ये एग्जेम्पशन का बेनिफिट ले सकते हैं। और अभी आपका जो ब्लॉक है वो 2018 से लेकर 2021 का चार साल का ब्लॉक रहता है, उसमें से दो बार आप ये बेनिफिट एग्जेम्पशन का ले सकते हैं। और एक बात बताओ, अगर मान लो दो बार नहीं ले पाते तो आप एक कैरी फॉरवर्ड भी कर सकते हैं, जैसे एक बेनिफिट है वो कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं और अगला जो चार का ब्लॉक रहेगा दैट इज 2022, 23, 24, 25, तो 22 से 25 के बीच में फिर आप तीन का बेनिफिट ले सकते हैं। नेक्स्ट आता है मेडिकल फैसिलिटी। अगर एम्प्लॉयर आपको कोई मेडिकल फैसिलिटी देता है, मींस आपका हॉस्पिटल का बिल वगैरह है वो एम्प्लॉयर देता है, नर्सिंग होम का बिल अगर एम्प्लॉयर देता है, तो उस केस में ये परक्यूजिट माना जाता है, ये टैक्सेबल होता है, लेकिन एग्जेम्पशन मिलेगी। सबसे पहली चीज, अगर ट्रीटमेंट आप कहां पे करा रहे हैं, आपका ट्रीटमेंट अगर हो रहा है इंडिया में हो रहा है, तो इंडिया में कहां पे हो रहा है, या तो गवर्नमेंट हॉस्पिटल में हो रहा है, एम्प्लॉयर ओन हॉस्पिटल में होता है, या गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज हॉस्पिटल में होता है, तो उस केस में ये बेनिफिट पूरा एग्जेम्प्ट है। अगर आपका ट्रीटमेंट है वो गवर्नमेंट हॉस्पिटल में हुआ, एम्प्लॉयर ओन हॉस्पिटल में हुआ, या फिर यहां पे गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज हॉस्पिटल में हुआ, तो जो भी आपका जो बेनिफिट मिलेगा वो पूरा एग्जेम्प्ट है। लेकिन अगर कहीं और ट्रीटमेंट हुआ तो उस केस में ये पूरा टैक्सेबल हो जाएगा, कहीं और ट्रीटमेंट हुआ तो उस केस में पूरा टैक्सेबल हो जाएगा। अगर मान लो ट्रीटमेंट इंडिया के बाहर हो रहा है, तो इंडिया के बाहर होता है तो तीन चीजों का खर्चा हो सकता है, एक तो ट्रीटमेंट का, एक स्टे का और एक तुम्हारा ट्रेवल का बेनिफिट। अब एक बात समझना, अगर इंडिया के बाहर कोई ट्रीटमेंट हो रहा है तो उस केस में जो ट्रीटमेंट का एक्सपेंडिचर है और स्टे का बेनिफिट है, वो स्टे का जो एक्सपेंडिचर है वो एम्प्लॉयर ने दिया, तो उसमें एग्जेम्पशन मिलेगी जितनी आरबीआई की प्रिस्क्राइब लिमिट है। जो आरबीआई की प्रिस्क्राइब लिमिट है, जितना आरबीआई ने प्रिस्क्राइब कर रखा है उतना आपका एग्जेम्प्ट हो जाएगा, बाकी वाला टैक्सेबल हो जाएगा। अब एक चीज समझना, ट्रेवल का जो बेनिफिट दिया एम्प्लॉयर ने, ट्रेवल का खर्चा जो एम्प्लॉयर ने दिया, उस केस में वो ट्रेवल का बेनिफिट है वो आपका पूरा एग्जेम्प्ट हो जाएगा अगर आपका gross total income up to two lakh है। अगर आपका जो ग्रॉस टोटल इनकम है वो अप टू टू लाख है, लेकिन अगर मान लो ग्रॉस टोटल इनकम है वो टू लाख से ज्यादा है, तो उस केस में आपका ट्रेवल का बेनिफिट जो भी रहेगा वो पूरा टैक्सेबल हो जाएगा। मैंने क्या बोला, देखो ट्रीटमेंट का और स्टे का बेनिफिट है वो एग्जेम्प्ट होता है up to the RBI limit, लेकिन आपका जो भी ट्रेवल का एक्सपेंडिचर है वो एम्प्लॉयर ने रीइंबर्स किया तो वो पूरा टैक्सेबल हो जाएगा अगर आपका ग्रॉस टोटल इनकम टू लाख से ज्यादा है। मीन्स आप ट्रेवल बेनिफिट वाला पहले छोड़ दो, फिर आप जीटीआई निकालो। If GTI is up to two lakh rupees, two lakh या उससे कम है तो उस केस में पूरा एग्जेम्प्ट हो जाएगा ट्रेवल का बेनिफिट, लेकिन अगर जीटीआई टू लाख से ज्यादा है तो पूरा टैक्सेबल हो जाएगा। अब एक और चीज समझना, यहाँ पे आपका अगर मेडिकल इंश्योरेंस प्रीमियम है, मेडिक्लेम है, वो एम्प्लॉयर पे करता है, वो पूरा एग्जेम्प्ट हो जाएगा, ये बेनिफिट कोई भी टैक्सेबल नहीं होता। जो मेडिक्लेम पे करता है, इंश्योरेंस आपका हेल्थ इंश्योरेंस प्रीमियम है, वो एम्प्लॉयर ने पे किया तो पूरा एग्जेम्प्ट हो जाएगा। अब एक और चीज समझना, यहाँ पे ट्रीटमेंट किसका होना चाहिए, या तो एम्प्लॉय का होना चाहिए, स्पाउस का होना चाहिए, चिल्ड्रन का होना चाहिए, डिपेंडेंट रिलेटिव का होना चाहिए। रिलेटिव में वही मदर फादर ब्रदर सिस्टर। तो मैंने क्या बोला, एग्जेम्पशन ट्रीटमेंट किसका, एम्प्लॉय का, स्पाउस का, चिल्ड्रन का या डिपेंडेंट रिलेटिव का। एक और चीज समझना, एग्जेम्पशन जो आपको स्टे का मिलता है और ट्रेवल का मिलता है वो सिर्फ दो लोगों के लिए मिलेगा, एक तो जिसका ट्रीटमेंट कराने जा रहे हो और उसका एक अटेंडेंट। ऐसा नहीं होना चाहिए पंद्रह लोग गए वहां पे फॉरेन ट्रीटमेंट कराने के लिए, ठीक है। तो उस केस में पंद्रह लोग जब गए और एम्प्लॉयर ने सबका खर्चा दे दिया, एग्जेम्पशन आप दो लोगों के लिए ले सकते हो, एक तो तुम्हारा पेशेंट और दूसरा तुम्हारा वन अटेंडेंट। तो वन पेशेंट और वन अटेंडेंट के लिए ही आपको एग्जेम्पशन मिलेगा, बाकी के लिए नहीं। अब एक और चीज समझना, यहां पे एक और अमेंडमेंट आया और ये अमेंडमेंट क्या बोलता है कि आपको पता है कोविड में बहुत सारे लोगों की तबीयत बिगड़ गई थी, तो कोविड के रिलेटेड अगर ट्रीटमेंट के लिए एम्प्लॉयर ने कुछ भी पैसा दिया तो वो टैक्सेबल नहीं होगा। वो मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए कोई भी अगर एम्प्लॉयर पैसा देता है तो वो टैक्सेबल नहीं होता। तो देखिए पॉइंट नंबर 4 में क्या दे रखा है, exemption allowed in respect of any illness relating to the COVID nineteen. Covid nineteen से रिलेटेड कोई भी इलनेस है तो उसके लिए जो भी पैसा है मिलेगा वो आपका एग्जेम्प्ट हो जाएगा, मींस उसका ट्रीटमेंट अगर एम्प्लॉयर ने कराया तो वो आपको बेनिफिट एग्जेम्प्ट है। लेकिन एक चीज समझना, यहां पे कुछ कंडीशन है। पहली कंडीशन ये है कि कोविड नाइनटीन का पॉजिटिव रिपोर्ट देना पड़ेगा, डॉक्यूमेंट, अ, मेंटेन करना पड़ेगा, और एम्प्लॉयर क्या करेगा, वो एम्प्लॉयर को आप जो है एम्प्लॉय जो है वो डॉक्यूमेंट सबमिट करेगा एम्प्लॉयर को। एक तो कोविड नाइनटीन से रिलेटेड रिपोर्ट है वो सबमिट करना पड़ेगा। एक और चीज समझना कि भैया जो भी ट्रीटमेंट हो रहा है ऐसी, ऐसी इलनेस से रिलेटेड जो कोविड की वजह से हुई थी, तो वो इलनेस होनी चाहिए within 6 month from the date of being determined as COVID nineteen positive. तो जिस दिन कोविड नाइनटीन पॉजिटिव हुआ उसके 6 महीने के अंदर अंदर अगर कोई भी इलनेस होती है तो वो इलनेस से रिलेटेड ट्रीटमेंट है वो एम्प्लॉयर दे रहा है उसका बेनिफिट। एंड उसके साथ में certification in respect of all expenditure incurred on the treatment, treatment पे जितने भी खर्चे हुए थे उसका सर्टिफिकेशन होना चाहिए, वो एक्सपेंडिचर सर्टिफाइड होने चाहिए, तो ही उस पर्टिकुलर केस में इसका एग्जेम्पशन आपको मिल जाएगा। तो इन सिंपल वर्ड आप ये याद रखिए कि अगर मान लो एम्प्लॉय है या उसके जो फैमिली मेंबर है उनके लिए अगर कोई भी कोविड हुआ था और कोविड से रिलेटेड ट्रीटमेंट है उसका बेनिफिट एम्प्लॉयर ने दिया तो वो पूरा एग्जेम्प्ट हो जाएगा, वो टैक्सेबल नहीं होगा, भले प्राइवेट हॉस्पिटल में कराया है। यहां पे ऐसा जरूरी नहीं है कि गवर्नमेंट हॉस्पिटल वगैरह होना चाहिए, भले ही प्राइवेट हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट कराया तो भी वो बेनिफिट है वो पूरा एग्जेम्प्ट हो जाएगा। बहुत बार एम्प्लॉयर क्या करता है, लोन देता है एम्प्लॉय को और उससे बोलता है इंटरेस्ट मत दे या इंटरेस्ट कम दे, तो उस केस में इंटरेस्ट का बेनिफिट भी एम्प्लॉय के हाथ में टैक्सेबल होता है। कितना टैक्सेबल होता है पता है कि जितना लोन का अमाउंट है मल्टीप्लाई बाय जितना इंटरेस्ट का बेनिफिट मिला। इंटरेस्ट का बेनिफिट मिला इसका मतलब क्या हुआ कि जो भी आप एसबीआई का इंटरेस्ट रेट ले लीजिए माइनस एक्चुअल इंटरेस्ट रेट ले लीजिए, माइनस एक्चुअल इंटरेस्ट रेट करिए। जैसे फॉर एन एग्जांपल मैंने मेरे एम्प्लॉय को 5 लाख का लोन दिया, तो मैंने मेरे एम्प्लॉय को 5 लाख का लोन दिया, मल्टीप्लाई बाय एसबीआई का इंटरेस्ट रेट मान लो 9% है, मेरा एम्प्लॉय कोई इंटरेस्ट दे ही नहीं रहा है, तो 5 lakh multiply by 9% it's comes to the 45,000, 45,000 perquisite is taxable in hands of my employee. लेकिन suppose my employee is paying me the 4% interest, in that case can I say that 5% interest का बेनिफिट हो रहा है उसको, तो आपका 5 lakh multiply by 5% it's comes to the 25,000, 25,000 है वो मेरे एम्प्लॉय के हाथ में एज अ परक्यूजिट टैक्सेबल हो जाएगा। नेक्स्ट पार्ट पे चलते हैं, एक चीज समझना, यहां पे इंटरेस्ट का बेनिफिट टैक्सेबल होता है, लेकिन एक चीज ध्यान रखना, अगर लोन अगर अप टू 20,000 का, मीन छोटू मसा लोन है, अप टू 20,000 का लोन है, तो उस केस में कोई भी इंटरेस्ट बेनिफिट है वो टैक्सेबल नहीं करने का। एक और चीज समझना, अगर लोन लिया गया है वो लोन किसी डिजीज के ट्रीटमेंट के लिए लिया गया है, मींस उसको कुछ ऐसा स्पेसिफाइड डिजीज हो गई, कुछ ऐसी दिल दहला देने वाली बीमारी हो गई और बीमारी के ट्रीटमेंट के लिए बेचारे को लोन दिया गया है, तो उसका इंटरेस्ट बेनिफिट परक्यूजिट में टैक्सेबल नहीं करना। एम्प्लॉय को अगर आपने गिफ्ट दिया तो क्या गिफ्ट टैक्सेबल होता है? गिफ्ट अगर कैश में दिया तो पूरा टैक्सेबल है, अगर इन काइंड दिया तो उसकी fair market value less than 5,000 है तो एग्जेम्प्ट है।
5000 या उससे ज्यादा है तो पूरा टैक्सेबल है। तो उसकी जो फेयर मार्केट वैल्यू है वो fair market value less than 5000 है तो पूरा एग्जेम्प्ट है, 5000 या उससे ज्यादा है तो पूरा टैक्सेबल हो जाएगा। ईसॉप के केस में क्या होगा, मैं आपको अभी ईसॉप इसके सामने आगे ही मैंने ले रखा है टॉपिक। ईसॉप के केस में क्या होता है कि ईसॉप का बेनिफिट एम्प्लॉय के हाथ में टैक्सेबल होता है। ईसॉप का बेनिफिट कितना टैक्सेबल होगा, एफएमवी माइनस इश्यू प्राइस, क्या उसका फेयर मार्केट वैल्यू कितना है माइनस एम्प्लॉय ने कितना पैसा दिया, तो इश्यू प्राइस डिफरेंस है वो एम्प्लॉय के हाथ में टैक्सेबल हो जाएगा। और ये एम्प्लॉय के हाथ में टैक्सेबल उस ईयर में होता है जिस ईयर में वो ऑप्शन को एक्सरसाइज करता है। तो जिस ईयर में उसको ऑप्शन को एक्सरसाइज करता है उस ईयर में वो टैक्सेबल हो जाता है। एक और चीज समझना, ये फेयर मार्केट वैल्यू है वो फेयर मार्केट वैल्यू उस डेट की लेंगे जिस दिन को उसने ऑप्शन एक्सरसाइज किया था। तो जिस दिन उसने ऑप्शन एक्सरसाइज किया था उस दिन की आपको क्या लेनी है, फेयर मार्केट वैल्यू लेनी है। तो fair market value of share कौन सी डेट की लेंगे, जिस दिन उसने ऑप्शन को एक्सरसाइज किया उस दिन की आपको फेयर मार्केट वैल्यू लेनी है। अब एक और चीज समझना, बहुत बार क्या होता है मूवेबल असेट यूज करने के लिए एम्प्लॉय को देते हैं। एम्प्लॉय के पास में कुछ असेट थी, एम्प्लॉय ले गया और घर पे यूज कर रहा है, पर्सनल पर्पस के लिए यूज कर रहा है, तो उस केस में क्या होगा? तो दो चीजें, अगर कंप्यूटर लैपटॉप यूज करने के लिए दिया, अब एक बात बताओ कंप्यूटर लैपटॉप क्यों देता है एम्प्लॉयर, क्योंकि आपको घर पे भी सुकून ना मिल पाए, आप ऑफिस का काम कर पाओ, तो इसमें कोई एम्प्लॉय को ज्यादा बेनिफिट होता नहीं है, ये बेनिफिट पूरा ही एग्जेम्प्ट हो जाएगा। लेकिन अगर मान लो यहां पे कोई अदर असेट यूज करने के लिए दी है, जैसे टीवी है, एसी है, कैमरा है, बाइक है, तो अदर असेट यूज करने के लिए दी है तो क्या होगा, दो पार्ट। सबसे पहले क्या असेट वो एम्प्लॉयर की खुद की है, अगर एम्प्लॉयर की खुद की है तो 10% ऑफ कॉस्ट ले लो, 10% ऑफ कॉस्ट है वो टैक्सेबल परक्यूजिट हो जाएगा। बट अगर मान लो हायर्ड बाय एम्प्लॉयर है तो जितना हायर चार्जेस एम्प्लॉयर ने पे किया, जितना हायर चार्जेस एम्प्लॉयर ने पे किया, hire charges paid by employer, वो टैक्सेबल अमाउंट हो जाएगा in hands of the employee. अब एक चीज समझना, बहुत बार क्या होता है असेट है वो ट्रांसफर कर देता है एम्प्लॉयर, एम्प्लॉयर है वो असेट ट्रांसफर कर देता है, मींस बेच देता है कम रेट में एम्प्लॉय को। जैसे फॉर एन एग्जांपल मेरे पास में एक बाइक थी, मेरा एम्प्लॉय बोलता है सर ये बाइक मुझे दे दो ना, मैंने कहा ठीक है ले ले, 20,000 दे दे, ठीक है, तो मैंने सस्ते में उसको बेच दी। तो उस केस में मैं बताऊं एम्प्लॉय के हाथ में परक्यूजिट टैक्सेबल होगा, बट टैक्सेबल कितना होगा, डब्ल्यूडीवी माइनस उसने जितना पैसा दिया। तो मैं बताऊं टैक्सेबल कितना होगा, डब्ल्यूडीवी माइनस कंसिडरेशन। अब एक चीज समझना, यहां पे आपको ध्यान रखना, अगर कंप्यूटर या लैपटॉप है तो उस केस में डब्ल्यूडीवी कैसे कैलकुलेट करोगे, डब्ल्यूडीवी कैलकुलेट करने के लिए आपको डेप्रीशिएशन लेस करना है 50% ऑन द डब्ल्यूडीवी मेथड। जब से वो कंप्यूटर लैपटॉप एम्प्लॉयर ने खरीदा था उस डेट से लेके और जब ट्रांसफर किया वहां तक आपको क्या करना है, 50% डब्ल्यूडीवी मेथड से आपको डेप्रीशिएशन लेस करना है ये डब्ल्यूडीवी निकालने के लिए। In case of the motor car, car के केस में ध्यान रखना, अगर कार है तो उस केस में डब्ल्यूडीवी निकालते टाइम 20% डेप्रीशिएशन लेस करना है ऑन द डब्ल्यूडीवी मेथड। लेकिन एक चीज समझना, एनी अदर असेट है जैसे कैमरा है, बाइक है, कोई अदर असेट है, फर्नीचर है, तो उस केस में आप क्या करेंगे, डब्ल्यूडीवी निकालने के लिए आपको डेप्रीशिएशन लेस करना है 10% ऑन एसएलएम मेथड से।
Ten percent on SLM method. तो देखो अगर एम्प्लॉय को कम रेट में कोई भी असेट बेची जाती है तो एम्प्लॉय को बेनिफिट हुआ, एम्प्लॉय के हाथ में टैक्सेबल होगा। टैक्सेबल कितना होगा? डब्ल्यूडीवी माइनस जितना उसने कंसिडरेशन दिया। डब्ल्यूडीवी कैसे निकालोगे? तो डब्ल्यूडीवी निकालने के लिए अगर मान लो वो कंप्यूटर लैपटॉप है तो उस केस में डब्ल्यूडीवी मेथड से आपको फिफ्टी परसेंट पर एनम का डेप्रिसिएशन लेना है। कार के केस में ट्वेंटी परसेंट डब्ल्यूडीवी मेथड से और अदर असेट के केस में टेन परसेंट एसएलएम मेथड से आपको डेप्रिसिएशन लेस करना है और जो भी बचेगा उसमें से कंसिडरेशन को लेस कर दीजिए, डिफरेंस है वो टैक्सेबल हो जाएगा। लेकिन एक बात समझना, यहां डेप्रिसिएशन निकालते टाइम ओनली कंप्लीटेड ईयर का डेप्रिसिएशन लेना है। कंप्लीटेड ईयर का मतलब क्या होता है? जैसे फॉर एन एग्जांपल मैंने कोई असेट है वो नाइनटीन जुलाई टू थाउजेंड ट्वेंटी वन को खरीदी थी और मैंने मेरे एम्प्लॉय को बेच दी, वो बेची मान लो पंद्रह पंद्रह जून 2023 को, तो यहां पे कंप्लीटेड ईयर कितने हुए? तो मैं बताऊं नाइनटीन जुलाई 2021 से आपका वन ईयर कंप्लीट होगा ऑन द एटीन जुलाई 22 और एटीन जुलाई 22 के बाद में यहां पे आपका नाइनटीन जुलाई 22 से लेके और आपका यहां पे दूसरा एटीन जुलाई 23 तक होगा। अब एक बात बताओ, एटीन जुलाई 23 से पहले पहले उसने ट्रांसफर कर दिया ऑन द फिफ्टीन जून 2023 ओनली, तो मैं बोलूं यहां पे दो साल कंप्लीट नहीं हुए, तो कंप्लीटेड ईयर वन ईयर है, तो वन ईयर का आप डेप्रिसिएशन लेस कर दो और उसके बाद में जो भी बचता है डब्ल्यूडीवी माइनस कंसिडरेशन डिफरेंस है वो एम्प्लॉय के हाथ में टैक्सेबल हो जाएगा। अब एक चीज समझना सर, लंच का फैसिलिटी दिया जाता है बहुत बार एम्प्लॉय को ऑफिस में, कि ऑफिस में उसको लंच का फैसिलिटी दिया जाता है, खाने का फैसिलिटी, तो क्या वो भी टैक्सेबल होगा? ध्यान रखना, अगर मान लो लंच ऑफिस में प्रोवाइड किया जाता है या through that paid voucher, paid voucher आपको पता है वो सुडेक्सो के वाउचर आते हैं, तो वाउचर के थ्रू या ऑफिस में प्रोवाइड किया जाता है और उसकी market value up to fifty fifty rupees है, up to fifty rupees per meal है, तो उस केस में एग्जेम्प्ट है, मींस फिफ्टी रुपीज तक एग्जेम्प्ट है, उसके ऊपर वाला टैक्सेबल हो जाएगा। जैसे मान लो एग्जामिनर आपको ऐसे देता है कि लंच फैसिलिटी प्रोवाइड की गई और पर लंच का फेयर मार्केट वैल्यू सेवेंटी है, तो ध्यान रखना इसमें फिफ्टी रुपीज एग्जेम्प्ट कर दो और ट्वेंटी रुपीज है वो आप टैक्सेबल कर दो। लेकिन एक और चीज समझना, ऑफिस में बहुत बार टी कॉफी वगैरह ब्रेकफास्ट वगैरह प्रोवाइड किया जाता है तो वो टैक्सेबल होगा नहीं, वो पूरा एग्जेम्प्ट है। एक और चीज समझना, कहीं आपका ऑफिस रिमोट एरिया में और वहां पे लंच फैसिलिटी प्रोवाइड की जाती है तो उस केस में वो टैक्सेबल नहीं होता है। अब एक और चीज समझना, ये वाले इंटरेस्टिंग पार्ट है, एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है। सबसे पहली चीज ये कि सर एक बात बताओ, एम्प्लॉयर जो होता है ना वो कंट्रीब्यूशन करता है अगर तीन जगह, यहां पे ध्यान रखना, एम्प्लॉयर ने कंट्रीब्यूशन किया सपोज आरपीएफ में, या फिर तुम्हारा आरपीएफ में, या फिर तुम्हारा एएसएफ में, अप्रूव्ड सुपरएनुएशन फंड, या फिर तुम्हारा एनपीएस में, एनपीएस मतलब न्यू पेंशन स्कीम। तो देखो आरपीएफ में अगर एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन था तो हमने देखा था ना वो ट्वेल्व परसेंट ऑफ सैलरी तक एग्जेम्प्ट है, ऊपर वाला टैक्सेबल है। एएसएफ में मैंने बताया था कि up to seven lakh fifty thousand तक एग्जेम्प्ट है, ऊपर वाला टैक्सेबल है। और मैं बता दूं न्यू पेंशन स्कीम में तो एम्प्लॉयर जो भी कंट्रीब्यूशन करता है ना वो पूरा टैक्सेबल है। लॉ मेकर्स बोलते हैं कि अगर एम्प्लॉयर ने कंट्रीब्यूशन किया एम्प्लॉय के लिए, ये आरपीएफ, एएसएफ, एनपीएस सब में मिला के सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड से ज्यादा, मीन सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड से ज्यादा का कंट्रीब्यूशन किया तो जो भी in excess of seven lakh fifty thousand है ना वो परक्यूजिट माना जाएगा और एम्प्लॉय के हाथ में टैक्सेबल हो जाएगा। जैसे फॉर एन एग्जांपल मैं बता दूं, आरपीएफ और आपका एएससी, एएसएफ और एनपीएस तीनों में मिला के एम्प्लॉयर ने कंट्रीब्यूट किया ट्वेल्व लाख रुपीज, तो ट्वेल्व लाख रुपीज एम्प्लॉयर ने कंट्रीब्यूट किया ना, तो उसमें से सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड है वो आप देख लो कि भाई वो टैक्सेबल एग्जेम्प्ट है, वो देखेंगे आरपीएफ में कितना एग्जेम्प्ट है वो सब देखेंगे। अब एक बात समझना, इसके ऊपर वाला जो आपका फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड है ना, this four lakh fifty thousand is fully taxable, ये परक्यूजिट माना जाता है। तो हमेशा ध्यान रखना, अगर एम्प्लॉयर ने कंट्रीब्यूट किया कहां पे, एनपीएस में, एनपीएस में नेशनल पेंशन स्कीम या न्यू पेंशन स्कीम जिसको बोल सकते हैं, आरपीएफ में रिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड या एएसएफ में अप्रूव्ड सुपरएनुएशन फंड, इन तीनों में मिला के पहले तो इन तीनों में जो कंट्रीब्यूशन किया ना वो देख लो, वो एग्जेम्प्ट 750 तक एग्जेम्प्ट होता है, टैक्सेबल वो डिपेंड करेगा कहां किया कैसे किया, लेकिन 750 के ऊपर वाला जितना भी है ना वो पूरा टैक्सेबल है, 750 से ऊपर वाला जितना भी है वो पूरा टैक्सेबल हो जाएगा। तो मैंने क्या बोला, समझने की कोशिश करना, अगर आरपीएफ, एएसएफ, आरपीएफ में या फिर एएसएफ में या एनपीएस में एम्प्लॉयर ने कंट्रीब्यूट किया सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड से ज्यादा, तो, तो जो भी इन एक्सेस ऑफ सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड रहेगा ना, that is fully taxable as a perquisite. एक और चीज समझना, ये सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड से ज्यादा वाला टैक्सेबल तो होता है, बट इस पे हर साल जो इनकम अक्रूड होगी ना वो इनकम भी टैक्सेबल होगी। जैसे फॉर एन एग्जांपल यहां पे ट्वेल्व लाख का कंट्रीब्यूशन किया तो सेवन फिफ्टी तक जो है सेवन फिफ्टी छोड़ दो, उसके ऊपर का जो फोर फिफ्टी है वो फोर फिफ्टी टैक्सेबल हो गया। अब एक बात समझना, एवरी ईयर इस फोर फिफ्टी पे जो इनकम का एक्रिएशन होगा ना वो इनकम का एक्रिएशन भी टैक्सेबल होगा। इस फोर फिफ्टी में जो भी फ्यूचर में डिविडेंड मिलेगा, इंटरेस्ट मिलेगा, वो भी टैक्सेबल होगा, और वो टैक्सेबल होगा अंडर सेक्शन सेवनटीन टू सेवन ए करके। ये सेवन फिफ्टी से ऊपर वाला टैक्सेबल होता है, ये दे रखा है सेवनटीन टू सेवन में, seventeen section sub section two clause number seven, और इस पे जो इनकम आएगी वो टैक्सेबल होगी, वो दे रखा है सेवनटीन टू सेवन ए में। लेकिन ये टैक्सेबल कैसे होगा, कैसे पता चलेगा? जैसे अगले साल हो सकता है हमारा आरपीएफ का करोड़ों रुपए का बैलेंस पड़ा है, एनपीएस में करोड़ों रुपए का बैलेंस पड़ा है, सर मान लो सुपर एनुएशन में भी लाखों रुपए का बैलेंस पड़ा है, तो उस पर तो इंटरेस्ट आएगा, तो पता कैसे चलेगा कि उस पर कितना है, मतलब सेवन फिफ्टी से ऊपर वाले पे कितना, नीचे वाले पे कितना, कैसे पता चलेगा? तो इन्होंने बोला एक फॉर्मूला आप फॉलो करो और इस फॉर्मूले के बेसिस पे जो भी आएगा वो टैक्सेबल होगा। ये फॉर्मूला क्या बोलता है, देखो बड़ा सिंपल सा फॉर्मूला है। ये फॉर्मूला बोलता है कि भैया आप सबसे पहले आपको टीपी निकालना है। टीपी का मतलब ये होता है कि सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड से ज्यादा वाला जितना भी कंट्रीब्यूशन रहेगा उस पर कितना इंटरेस्ट आया, वो इंटरेस्ट वाला पार्ट है वो आपको निकालना है। बट इसमें कैसे निकालेंगे, तो उसके लिए आप एक काम करिए, सबसे पहले पीसी डिवाइड बाय टू करिए, मल्टीप्लाई बाय आर करिए, आर का मतलब होता है रेट, ये कैसे निकालेंगे बताऊंगा।
उसके बाद PC1 plus TP1 multiply by R करिए तो आपको मिल जाएगा that is the annual accretion of the interest, कि इस साल का जो भी आपका इनकम रहेगा वो कितना टैक्सेबल होगा। इसका मतलब हो क्या रहा है ना कि सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड से ज्यादा का जितना जितना कंट्रीब्यूशन था उससे एक्सेस वाला, उस एक्सेस वाले पे इस साल में कितना इनकम आया है और वो टैक्सेबल करना है। तो चलिए सबसे पहली चीज होती है कि सर पीसी किसको बोलेंगे। तो मैं बता दूँ पीसी का मतलब होता है कि करंट ईयर में सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड से ज्यादा का एम्प्लॉयर का कितना कंट्रीब्यूशन है, सबसे पहले वो लीजिए, that is the PC. PC means normal, PC का मतलब होता है आप ये समझिए करंट ईयर करके, ठीक है। तो करंट ईयर में आपका एम्प्लॉयर ने 750 से ज्यादा का कितना कंट्रीब्यूशन किया, that is called PC. So यहां पे एग्जांपल लेता हूं, जैसे एम्प्लॉयर ने फॉर एन एग्जांपल 10 लाख का कंट्रीब्यूशन किया और एम्प्लॉयर ने 10 लाख का कंट्रीब्यूशन किया, सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड से एक्सेस वाला कितना हुआ, टू लाख फिफ्टी थाउजेंड हुआ। तो पहले आप एक काम करिए, करंट ईयर का मतलब अपना प्रीवियस ईयर 22-23, अपन बात कर रहे हैं प्रीवियस ईयर 22-23 की, तो 22-23 में आपका टू लाख फिफ्टी थाउजेंड आया, तो टू लाख फिफ्टी थाउजेंड ले लीजिए, डिवाइड बाय 2 कर दीजिए। अब दूसरी चीज आप बोलेंगे कि सर एक बात बताइए, ये तो बात हो गई पीसी की, बट पीसी वन किसको बोलेंगे फिर? आर मैं बताता हूं भाई। पीसी वन का मतलब होता है कि बाबू लास्ट ईयर्स में, लास्ट ईयर में मींस पिछले साल एज वेल एज उसके पिछले साल कितना सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड से एक्सेस वाला कंट्रीब्यूशन था, वो तुम्हारा हो जाएगा पीसी वन। तो पीसी वन का मतलब होता है कि लास्ट ईयर में, लास्ट ईयर्स में 750 से ज्यादा कितना एक्सेस कंट्रीब्यूशन था एम्प्लॉयर का, वो तुम्हारा हो जाएगा पीसी वन। तो यहां पे देखिए पीसी वन में अगर आप देखोगे तो पीसी वन में आफ्टर 1/4/2020 से लेके करंट ईयर को छोड़ दीजिए, करंट ईयर अपना कौन सा प्रीवियस ईयर 22-23, 22-23 को छोड़ दीजिए, इसका मतलब आपको लेना है प्रीवियस ईयर 2021 एंड प्रीवियस ईयर 21-22, इन दो साल में कितना 750 से ज्यादा का कंट्रीब्यूशन किया था एम्प्लॉयर ने, वो आप ले लीजिए, that is call your PC one. तो देखो पीसी एक normal one is the PC, PC का मतलब होता है करंट ईयर में 750 से ज्यादा का कितना कंट्रीब्यूशन है, एंड पीसी वन का मतलब होता है कि लास्ट ईयर्स में एम्प्लॉयर ने 750 से कितना ज्यादा कंट्रीब्यूशन किया था, that was called your PC one. अब आप बोलोगे टीपी वन का मतलब क्या होता है, तो टीपी वन का मतलब होता है कि भैया लास्ट ईयर्स में, लास्ट ईयर्स में सेवनटीन टू सेवन ए में कितना इनकम एक्रिएशन वाला टैक्सेबल हुआ था। मींस इस पर्टिकुलर सेक्शन में लास्ट ईयर में, लास्ट ईयर में कितना टैक्सेबल हुआ था, लास्ट ईयर में कितना टैक्सेबल हुआ था under section seventeen two seven A, that is called your TP one. तो देखो वन का मतलब जो बोल रहा है ना वो लास्ट ईयर्स की बात कर रहा है, तो पीसी वन एज वेल एज यहां टीपी वन, वन का मतलब लास्ट ईयर्स में कितना जो है वो इस पर्टिकुलर सेक्शन में इंटरेस्ट टैक्सेबल हुआ था, that is called your TP one. अब आप बोलोगे आर का मतलब क्या होता है, आर का मतलब होता है रेट। अब ये रेट कैसे निकालनी है, तो आर के लिए इन्होंने बोला पहले आप ले लीजिए I divide by F average. I का मतलब होता है कि करंट ईयर में आपका इनकम कितना हुआ, करंट ईयर में आपका जो टोटल है वो आपका आरपीएफ से, एसपीएफ से वगैरह जो है वो इनकम कितना है। तो करंट ईयर में आपका जो है वो आपका इनकम कितना है, आरपीएफ से, एनपीएस से, एएसएफ से कितना इनकम है करंट ईयर में, वो आप ले लीजिए, दैट इज कॉल्ड आई। और बेटा एफ एवरेज का मतलब होता है इस साल के ओपनिंग में इस फंड का बैलेंस कितना था, क्लोजिंग में कितना था, डिवाइड बाय टू कर दीजिए। तो करंट ईयर का फर्स्ट अप्रैल 2022, थर्टी फर्स्ट मार्च 2023, इसका डिवाइड बाय टू कर दीजिए, वो आपका आ जाएगा, दैट इज द एफ एवरेज। तो जितना इस साल में इनकम हुआ डिवाइड बाय आप जो एफ एवरेज आया उससे डिवाइड कर दीजिए, वो आपकी आर आ जाएगी। तो देखिए एक बार मैं वापस बता रहा हूं आपको करना क्या है। तो आपको क्या करना है, यहां पे इस साल में आपको ये निकालना है कि जो एम्प्लॉयर ने 750 से ज्यादा का कंट्रीब्यूशन किया था उस पर कितना इंटरेस्ट एक्रिएटेड हुआ, and that is going to be taxable in current year. उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले पीसी डिवाइड बाय टू करना है। पीसी का मतलब होता है कि करंट ईयर में 750 से ज्यादा का एम्प्लॉयर ने कितना कंट्रीब्यूशन किया वो ले लीजिए, डिवाइड बाय टू कर दीजिए। उसके बाद आर, आर का मतलब होता है रेट। रेट कैसे करते हैं, मल्टीप्लाई बाय आर कर रहे हैं, तो PC divide by two multiply by R. R कैसे निकालना है, I divide by F average. I का मतलब इस साल में आपको, इस साल में आरपीएफ, एनपीएस, एएसएफ से आपको कितना इनकम हुआ, दैट इज कॉल्ड आई। और डिवाइड बाय एवरेज करना है कि इन फंड का ओपनिंग बैलेंस कितना था, क्लोजिंग बैलेंस कितना था, डिवाइड बाय टू कर दीजिए, दैट इज कॉल्ड एफ एवरेज। तो I divide by F average कर दीजिए तो आपको यहां पे एक रेट मिल जाएगी। फिर आपको प्लस क्या करना है, PC one plus TP one multiply by R. PC one का मतलब होता है कि लास्ट ईयर्स में, लास्ट ईयर्स में 750 से ज्यादा का एम्प्लॉयर ने कितना कंट्रीब्यूशन किया था, 750 से ज्यादा मींस इन एक्सेस ऑफ 750 कितना कंट्रीब्यूशन किया था वो ले लीजिए। और टीपी वन का मतलब होता है कि लास्ट ईयर्स में इस पर्टिकुलर सेक्शन में सेवनटीन टू सेवन ए में कितना इंटरेस्ट टैक्सेबल हुआ था वो आप ले लीजिए, that is called your TP one, और मल्टीप्लाई कर दीजिए आर से, तो आपको यहां पे जो है वो टीपी वाला अमाउंट है वो आपको मिल जाएगा। You got my point और नॉट? यस, होप सो आपको यहां पे क्लियर हुआ होगा। बट यहां पे मैंने जो एक एग्जांपल दिया है ना, ये बाला वाला, ये एग्जांपल आप ढंग से करके जाना, अच्छे से करके जाना, बिकॉज मुझे ये लगता है कि एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आपको मिल सकता है। Next part is related to the rent free accommodation, या जिसको बोलते हैं हाउस फैसिलिटी। एक बात समझता, अगर एम्प्लॉयर ने आपको घर रहने के लिए दिया तो उस केस में क्या होगा, दो पार्ट। अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय होता है ना तो गवर्नमेंट एम्प्लॉय के लिए टैक्सेबल होता है as per the government rules. Means government के हिसाब से एक लाइसेंस फीस दे रखी होती है, लाइसेंस फीस जितनी भी है उतना टैक्सेबल हो जाएगा एम्प्लॉय के हाथ में। लेकिन अदर एम्प्लॉय है उसको घर दिया रहने के लिए तो क्या होगा, तो अदर एम्प्लॉय को घर दिया तो उसमें दो पार्ट। सबसे पहले क्या वो हाउस दिया है वो एम्प्लॉयर का ओन है या एम्प्लॉयर ने भाड़े पे ले रखा है। अगर एम्प्लॉयर का ओन है तो उस केस में टैक्सेबल कितना होगा, सेवन एंड हाफ परसेंट और टेन परसेंट और फिफ्टीन परसेंट ऑफ सैलरी। एम्प्लॉयर का ओन है तो सेवन एंड हाफ परसेंट या टेन परसेंट और फिफ्टीन परसेंट ऑफ सैलरी। सेवन एंड हाफ परसेंट आपको तब लेना है जहां पे वो घर है उस एरिया का पॉपुलेशन अप टू टेन लाख है।
If that population is more than 10 lakh up to 25 lakh है तो आप 10% लीजिए, और वो पॉपुलेशन अगर 25 लाख से भी ज्यादा है तो आप 15% लीजिए। तो देखो 7.5% कब लेना है, जब पॉपुलेशन अप टू 10 लाख है, 10 लाख से ज्यादा है अप टू 25 लाख है तो 10% लीजिए, और 25 लाख से ज्यादा है तो 15% लीजिए। मेजर टाइम एग्जाम में ऐसा दे रखा होता है जहां मुंबई दिल्ली के क्वेश्चन होते हैं, वहां पे आपको 15% लेना पड़ता है, तो 15% ऑफ सैलरी है वो सीधा टैक्सेबल कर दीजिए। लेकिन एक चीज समझना, अगर मान लो वो हायर्ड बाय एम्प्लॉयर है, जो घर है वो एम्प्लॉयर ने हायर किया है और वो हायर्ड करके भाड़े पे लेके और एम्प्लॉय को रहने दिया है, तो उस केस में एम्प्लॉय के हाथ में परक्यूजिट टैक्सेबल होगा, that is the 15% of salary और हायर चार्जेस, और I can say that rent paid by employer whichever is lower. So 15% of salary और rent paid by employer whichever is lower है, उतना एम्प्लॉय के हाथ में टैक्सेबल हो जाएगा। अब एक बात समझना, बहुत बार क्या होता है कि घर के साथ साथ फर्नीचर भी दिया जाता है, आपको देखना पड़ेगा वो फर्नीचर किसका है। फर्नीचर अगर एम्प्लॉयर का ओन है तो 10% ऑफ सैलरी है, 10% ऑफ कॉस्ट। अगर फर्नीचर एम्प्लॉयर ओन का है, एम्प्लॉयर का खुद का है, तो 10% ऑफ कॉस्ट है वो टैक्सेबल कर दीजिए। लेकिन अगर मान लो हायर बाय एम्प्लॉयर है तो उस केस में जो hire charges paid by employer है वो आप टैक्सेबल कर दीजिए। इस ऊपर वाले परक्यूजिट के साथ में आप ये भी जोड़ दीजिए अगर फर्नीचर दिया जाता है तो। तो फर्नीचर दिया, एम्प्लॉयर का ओन फर्नीचर है, 10% ऑफ कॉस्ट लीजिए। अगर एम्प्लॉयर ने हायर किया हो तो hire charges paid by employer है वो आप ले लीजिए। अब एक चीज समझना, यहाँ पे सैलरी का डेफिनेशन क्या आएगा पता है? यहाँ पे सैलरी का डेफिनेशन आएगा बीडीबी एसीएम। यहाँ पे सैलरी में आपको बीडीबी एसीएम लेना है, यहाँ पे सैलरी में बीडीबी एसीएम लेना है। बीडीबी एसीएम का मतलब क्या होता है? बी का मतलब आप बेसिक सैलरी ले लीजिए, डी का मतलब आप डियरनेस अलाउंस लीजिए, कौन सा जो भी डीए है, लेकिन एक चीज ध्यान रखना, यहाँ पे डीए जो इन टर्म्स है वही आपको लेना है। जो बीडीबी एसीएम लेते टाइम सबसे पहले बी का मतलब आप बेसिक सैलरी लीजिए, डी का मतलब आप डियरनेस अलाउंस लीजिए इन टर्म्स वाला, उसके बाद बी का मतलब बोनस जो है वो ले लीजिए, ए का मतलब अलाउंसेस ले लीजिए, जो टैक्सेबल अलाउंसेस बचते हैं वो लीजिए, और सी का मतलब आप कमीशन ले लीजिए, और एम का मतलब अगर कोई भी मॉनेटरी इनकम वगैरह है वो आपको लेनी है परक्यूजिट को छोड़ के। मॉनेटरी इनकम जैसे बहुत बार ओवर टाइम कर लेते हैं, ओवर टाइम का सैलरी वगैरह होता है, that is called monetary income, वो आपको लेना है। तो बीडीबी एसीएम लेना है, बी का मतलब बेसिक लेना है, डी का मतलब डी इन टर्म्स लेना है, बी का मतलब आपको बोनस लेना है, उसके बाद में उसके बाद टी का मतलब आपको टैक्सेबल अलाउंसेस लेना है, सी का मतलब आपको कमीशन लेना है ऑल टाइप ऑफ, और अदर मॉनेटरी इनकम है वो भी आपको लेना है करके, ठीक है। अब एक और चीज समझना, यहाँ पे जब आप बीडीबी एसीएम लेते हैं ना, तो बीडीबी एसीएम लेते टाइम आपको उसी पीरियड का लेना है जो करंट ईयर में। जैसे मान लो फॉर एन एग्जांपल आपको घर की फैसिलिटी प्रोवाइड की 8 मंथ के लिए, तो वो 8 मंथ का जो सैलरी है बीडीबी एसीएम वही लेना है। इसमें कोई भी रिटायरमेंट बेनिफिट आपको नहीं लेने, क्योंकि वो तो तब मिलेंगे जब आप रिटायर हो जाएंगे और उस टाइम पर आपका घर वापस ले लिया जाएगा। या फिर बहुत बार क्या होता है कि लाइक आपको जो भी लाइक, uh, जो भी आपको, uh, पीएफ का इंटरेस्ट वगैरह होता है, या फिर आपका जो एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन पीएफ में होता है वो आपको कंसिडर नहीं करना। जो जैसे ईपीएफ है, ईपीएफ मींस आपका एसपीएफ, आरपीएफ का जो इंटरेस्ट वगैरह होता है वो नहीं लेना, एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन है वो आपको नहीं लेना। और बीडीबी एसीएम आपको उतने टाइम का ही लेना है जितने टाइम तक आपने वो घर ऑक्यूपाइड किया है। जैसे बहुत बार एग्जामिनर क्या करेगा, एग्जामिनर देखा कि घर अवेलेबल था 9 मंथ के लिए, आपने ऑक्यूपाइड 7 मंथ के लिए किया है, तो 7 मंथ का आपको बीडीबी एसीएम है वो आपको लेना है। अब एक और चीज समझना, बहुत बार होटल दिया जाता है, आपको होटल दिया जाता है कि होटल में रहिए, तो बहुत बार आपको होटल दिया जाता है, होटल फैसिलिटी। अब एक चीज समझना, होटल फैसिलिटी अगर आपको 15 डेज के लिए दी है सिर्फ, और वो भी at the time of transfer, जब आपका ट्रांसफर हो रहा है, ट्रांसफर के टाइम पे आपको 15 डेज के लिए अगर कोई होटल फैसिलिटी दी होती है तो टैक्सेबल नहीं होता, बट 15 डेज से ज्यादा के लिए दे रखा है तो उस केस में टैक्सेबल होता है। कितना टैक्सेबल होगा? 24% ऑफ द सैलरी, और सैलरी में वही बीडीबी एसीएम लेना है और higher charges paid by the employer whichever is lower है उतने का आपको एग्जेम्पशन मिल जाएगा। तो क्या बोला मैंने, होटल बेनिफिट में आपके लिए टैक्सेबल होगा कितना? 24% ऑफ द सैलरी बीडीबी एसीएम लेंगे और higher charges paid by employer whichever is lower है उतने का एग्जेम्पशन मिल जाएगा। एक और चीज समझना, यहाँ हाउस फैसिलिटी होटल फैसिलिटी में जो आप ये टैक्सेबल अमाउंट निकालते हैं ना, एम्प्लॉय अगर उसमें कुछ ना कुछ रेंट पे करता है तो जितना एम्प्लॉय रेंट पे करता है ना वो आप लेस कर दीजिए, जितना एम्प्लॉय रेंट पे करता है वो आप लेस कर दीजिए, जितना एम्प्लॉय रेंट पे करता है वो लेस कर दीजिए। Next part is related to car facility. अगर कार फैसिलिटी दी जाती है, कार दो तरीके की यूज हो सकती है, एक तो फुल्ली ऑफिस पर्पज के लिए, एक आपका फुल्ली पर्सनल पर्पज के लिए। देखो कार अगर फुल्ली ऑफिस पर्पज के लिए है तो, तो कुछ भी टैक्सेबल नहीं होगा। कार अगर फुल्ली ऑफिस पर्पज के लिए तो कुछ भी टैक्सेबल नहीं होगा। लेकिन इसमें एक चीज समझना, एम्प्लॉयर को रिकॉर्ड मेंटेन करना पड़ेगा ईच जर्नी का। And employer issue certificate to employee के भैया ये कार पूरा ऑफिस पर्पज के लिए यूज हो रहा है, एम्प्लॉय के लिए यूज नहीं हो रहा है। लेकिन मान लो अगर कार फुल्ली पर्सनल पर्पज के लिए यूज हो रहा है तो उस केस में टैक्सेबल होगा। कितना टैक्सेबल होगा? देखो सीधी सी बात है, it is a use of movable asset. अगर कार एम्प्लॉयर की ओन है तो टेन परसेंट ऑफ कॉस्ट ले लीजिए, हायर बाय एम्प्लॉयर है तो हायर चार्जेस ले लीजिए। अगर एक बात बताओ, एम्प्लॉयर है वो पेट्रोल भी भरवाता है, फ्यूल का एक्सपेंडिचर, तो वो भी ऐड कर दीजिए। एम्प्लॉयर है उसने रिपेयर मेंटेनेंस पे किया तो वो भी आप ऐड कर दीजिए। एम्प्लॉयर अगर ड्राइवर का सैलरी दे रहा है तो वो भी आप ऐड कर दीजिए, और टोटल जो रहेगा वो एम्प्लॉय के हाथ में टैक्सेबल हो जाएगा। लेकिन एक बात समझना, बहुत बार कार पीओपीपी पर्पस के लिए यूज होती है, पार्टली ऑफिस पार्टली पर्सनल। अब एक चीज समझना, यहां पार्टली ऑफिस पार्टली पर्सनल के केस में क्या होता है, दो part, partly office partly personal. Exam में क्वेश्चन आता है, ध्यान रखना, partly office partly personal POPP. तो पीओपीपी अगर कोई कार है जो पार्टली ऑफिस के लिए यूज होती है, कभी कभी ऑफिस के लिए, कभी कभी घर के लिए, तो उस केस में क्या होगा? तो लॉ मेकर्स बोलते हैं दो पार्ट। सबसे पहले अगर कार एम्प्लॉय की, एक बात बताओ, कार एम्प्लॉय की है, ऑफिस के लिए यूज करेगा कि नॉर्मली ऐसा होता नहीं है। तो देखो कार एम्प्लॉय की है और पेट्रोल डीजल है वो भी एम्प्लॉय भरवा रहा है, बेचारी एम्प्लॉय की कार और एम्प्लॉय खर्चा कर रहा है और ऑफिस के लिए भी यूज कर रहा है, एम्प्लॉय को कुछ बेनिफिट मिला क्या? नहीं, तो कोई भी टैक्सेबल नहीं, नथिंग इज टैक्सेबल। बट अगर कार एम्प्लॉय की है और all running and maintenance charges are paid by employer, mean जितना भी पेट्रोल डीजल है वो एम्प्लॉयर भरवा रहा है, एम्प्लॉय को कुछ ना कुछ बेनिफिट हो रहा है, तो यहाँ पे एम्प्लॉय के हाथ में टैक्सेबल कितना होगा पता है? जितना एम्प्लॉयर ने रनिंग मेंटेनेंस चार्जेस पे किया, मींस जितना एम्प्लॉयर ने खर्चा किया, माइनस एक स्टैंडर्ड अमाउंट लेस हो जाएगा, दैट इज 1800 पर मंथ और 2400 पर मंथ। 1800 पर मंथ और 2400 पर मंथ। 1800 पर मंथ तब होगा जब कार की कैपेसिटी 1600 सीसी तक ही है, अप टू 1600 सीसी या 1.6 लीटर भी बोलते हैं, एंड 1600 सीसी से ज्यादा है तो उस केस में 2400 पर मंथ इतना आप लेस कर दीजिए, बाकी वाला जो बचेगा ये टैक्सेबल हो जाएगा एम्प्लॉय के लिए। लेकिन एग्जाम में ये नहीं आता, एग्जाम में ये आता है कार अगर एम्प्लॉयर की है, ऐसा ही होता है बहुत बार, कार एम्प्लॉयर की है और वो पीओपीपी पर्पस के लिए यूज हो रही है और एम्प्लॉय एम्प्लॉयर की कार है, एम्प्लॉय अगर तेल भरवा रहा है, Running and maintenance charges are paid by employee, तो उस केस में एम्प्लॉय को थोड़ा बहुत बेनिफिट हुआ और टैक्सेबल कितना होगा, या तो 600 पर मंथ या 900 पर मंथ सीधा टैक्सेबल होगा, फ्लैट टैक्सेबल अमाउंट। 600 पर मंथ तब होगा जब 1600 सीसी तक की कार है, 1600 से ज्यादा है तो उस केस में 900 पर मंथ। लेकिन अगर मान लो कार एम्प्लॉयर की है, तेल भी एम्प्लॉयर भरा रहा है, मींस आपका रनिंग मेंटेनेंस चार्जेस भी एम्प्लॉयर पे, पे कर रहा है, तो एम्प्लॉय को ज्यादा बेनिफिट होगा और टैक्सेबल कितना होगा, 1800 पर मंथ या 2400 पर मंथ। 1800 पर मंथ जब कार है वो 1600 सीसी तक या 1600 से ज्यादा है तो 2400 पर मंथ टैक्सेबल हो जाएगा। अब एक और चीज समझना, बहुत बार अगर पीओपीपी पर्पस के लिए कार है और एम्प्लॉयर जो है वो ड्राइवर भी देता है तो ड्राइवर का 900 पर मंथ आपको ऐड करना है। 900 पर मंथ है वो आपको ऐड करना है, ड्राइवर के टूवर्ड्स है वो 900 पर मंथ आपको ऐड करना है। एक और चीज समझना, कभी ऐसा हो जाए मान लो कि एक से ज्यादा कार पीओपीपी पर्पस के लिए, पार्टली ऑफिस पार्टली पर्सनल के लिए दो कार तीन कार, तो उस केस में एक कार जो है वो तो आपको पीओपीपी माननी है और बाकी सब कार है वो फुल्ली पर्सनल पर्पस के लिए माननी है और पूरा आपको टैक्सेबल करना पड़ेगा। अब एक और चीज समझना, जो ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी होती है ट्रांसपोर्ट के एम्प्लॉय को, अगर मान लो आप एयरलाइंस में काम करते हो तो आपके जो भी रिलेटिव्स वगैरह रहते हैं आपके घर वाले, उनके लिए एयरलाइंस फैसिलिटी एग्जेम्प्ट होती है, तो वो कोई बेनिफिट टैक्सेबल होगा क्या? तो इन्होंने क्या बोला कि एयरलाइंस के लिए और रेलवे के लिए जो रेलवे या एयरलाइंस का फैसिलिटी होता है वो पूरा एग्जेम्प्ट है, वो बेनिफिट टैक्सेबल नहीं होगा। बट अगर मान लो बस वगैरह वाले एम्प्लॉय उनको लो बस का फैसिलिटी है तो वो पूरा टैक्सेबल हो जाएगा। एजुकेशन फैसिलिटी अगर दी जाती है, एजुकेशन फैसिलिटी है वो दी जाती है, तो उसके इसमें ध्यान रखना, अगर मान लो एजुकेशन एम्प्लॉय को दिया जा रहा है फैसिलिटी तो पूरा एग्जेम्प्ट है, एम्प्लॉय के बच्चों को दिया जा रहा है और एम्प्लॉय के चिल्ड्रंस को दिया जा रहा है कहां पे पता है, ऐसी स्कूल में जहां जो एम्प्लॉयर का या तो खुद का स्कूल है या एम्प्लॉयर का जहां टाई अप है वहां एजुकेशन दिया जा रहा है, उसकी वैल्यू जो है ना वो वैल्यू अगर अप टू 1000 है, जो एजुकेशन फैसिलिटी पर मंथ दी जा रही है, पर मंथ वैल्यू जो है पर चाइल्ड अगर अप टू 1000 है तो पूरा एग्जेम्प्ट है, 1000 से ऊपर है तो पूरा टैक्सेबल है। ध्यान रखना, अगर चिल्ड्रन को एजुकेशन फैसिलिटी दी जा रही है और वो एजुकेशन एम्प्लॉयर के ओन स्कूल में दिया जा रहा है या किसी ऐसे स्कूल में जहां एम्प्लॉयर का टाई अप है, उसमें अगर मान लो वो फैसिलिटी की वैल्यू अप टू 1000 है पर मंथ तो और वो अप टू 1000 है तो, तो पूरा एग्जेम्प्ट है, 1000 से ऊपर हुआ तो पूरा टैक्सेबल हो जाएगा किसके हाथ में, एम्प्लॉय के हाथ में, और बाकी किसी को एजुकेशन फैसिलिटी दी जाती है तो वो पूरा टैक्सेबल हो जाएगा। एक और चीज समझना, ये गैस इलेक्ट्रिसिटी वाटर सप्लाई का फैसिलिटी फुल्ली टैक्सेबल होता है, फ्री सर्वेंट का फैसिलिटी फुल्ली टैक्सेबल होता है, अदर कोई भी परक्यूजिट है तो वो पूरे टैक्सेबल हो जाएंगे। अब कुछ चीजें ऐसी होती है जो पूरी एग्जेम्प्ट है। एक तो तुम्हारा टेलीफोन और मोबाइल बिल है वो एम्प्लॉयर पे करता है, अगर टेलीफोन और मोबाइल का बिल है एम्प्लॉयर ने पे किया ये पूरा एग्जेम्प्ट है। scholarship अगर दी एम्प्लॉयज के चिल्ड्रन को तो पूरा एग्जेम्प्ट है। बहुत बार क्या होता है कि एम्प्लॉयर ने आपको कुछ गुड्स बेचा कम रेट में, जैसे फॉर एन एग्जांपल डी मार्ट है, तो डी मार्ट के एम्प्लॉय को क्या होता है कुछ ना कुछ बेनिफिट मिलता है कम रेट में, लाइक कॉस्ट के रेट में उनको गुड्स दे देते हैं, तो वो पूरा एग्जेम्प्ट है। As well as the non monetary perquisite पे टैक्स अगर जो है वो एम्प्लॉयर ने पे किया तो वो भी पूरा एग्जेम्प्ट होता है अंडर सेक्शन 10(10 सीसी। अब एक चीज होती है प्रोफेशनल टैक्स, ये प्रोफेशनल टैक्स कुछ कुछ स्टेट में लगता है, तो प्रोफेशनल टैक्स जो है उसका आपको डिडक्शन मिलेगा, और प्रोफेशनल टैक्स का डिडक्शन कितना मिलता है पता है, 2500 ही प्रोफेशनल टैक्स होता है, तो 2500 पर एनम का आप इसमें डिडक्शन ले सकते हैं। अब प्रोफेशनल टैक्स देखो, एम्प्लॉय ने खुद ने भरा है तो, तो सीधा आप डिडक्शन ले लीजिए अंडर सेक्शन 16, बट अगर एम्प्लॉयर ने भरा है तो पहले आप ऐड करिए, पहले आप सैलरी में ऐड करिए और फिर आप 2500 मतलब जितना है, मतलब मैक्सिमम 2500 का आपको डिडक्शन मिलता है। तो मैंने क्या बोला, प्रोफेशनल टैक्स है वो अगर एम्प्लॉय ने खुद ने भरा है तो सीधा डिडक्शन ले लीजिए अंडर सेक्शन 16, बट अगर एम्प्लॉयर ने भरा है तो पहले आप ऐड करिए स्टेटमेंट में और फिर आप क्या करिए उस पर डिडक्शन ले लीजिए। एंटरटेनमेंट allowance है वो टैक्सेबल होता है, लेकिन एंटरटेनमेंट allowance का डिडक्शन गवर्नमेंट एम्प्लॉय को मिलता है और गवर्नमेंट एम्प्लॉय कितना डिडक्शन ले सकता है पता है, 20% ऑफ द बेसिक सैलरी और एक्चुअल अमाउंट रिसीव्ड और मैक्सिमम 5000 व्हिच एवर इज लोअर का डिडक्शन ले सकता है। एक और चीज समझना, सैलरी में एक 50,000 का स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलता है अंडर सेक्शन 16, सो स्टैंडर्ड डिडक्शन आप 50,000 का ले लीजिए। उसके बाद एक कंसेप्ट आता है पे स्केल का। ये पे स्केल का कंसेप्ट क्या होता है पता है कि जैसे यहाँ पे दे रखा है 10,000, 1,000, 13,000, 1,500, 16,000, 2,000, 20,000, 3,000। इसका मतलब क्या होता है कि हर मंथ उसका सैलरी 10,000 रहेगा, 10,000 उसका सैलरी पर मंथ रहेगा। नेक्स्ट ईयर उसमें 1,000 इंक्रीज होगा, मींस 1,000 1,000 इंक्रीज होता जाएगा एवरी ईयर टिल जब तक उसकी सैलरी 13,000 ना पहुंच जाती। अगर 13,000 पर मंथ पहुंच गई उसके बाद एवरी ईयर इंक्रीमेंट होगा 1,500 पर मंथ का, 1,500 मींस इंक्रीमेंट होगा फॉर 1 ईयर। उसके बाद 1,500 एवरी ईयर इंक्रीमेंट होगा टिल द टाइम उसकी सैलरी 16,000 नहीं पहुंच जाती। That is called pay scale. यहां पे एक एग्जांपल दे रखा, आप देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। उसके बाद एक सेक्शन 89 का एक रिबेट होता है, that is called arrear salary का रिबेट। ये रिबेट क्या बोलता है पता है कि अगर मान लो कोई पुराना तुम्हारा अरियर सैलरी इस बार मिला, अभी मिला तो अभी टैक्सेबल होता है, तो अभी एक बार टैक्सेबल होता है तो एक बात बताओ, अभी टैक्सेबल होगा तो इस साल का स्लैब से रेट से आपका टैक्स बढ़ जाएगा। तो इसमें एक रिबेट मिलता है। ये रिबेट क्या बोलता है, आप एक काम करो कि करंट ईयर की जो सैलरी है ना उसमें पुरानी अरियर सैलरी को ऐड करके टैक्स निकालो और उसमें से लेस करो करंट ईयर की जो सैलरी है, अरियर सैलरी को हटा के जो टैक्स कैलकुलेट करके लेस कर दो, तो ए माइनस बी कर दो। तो ए क्या, करंट ईयर की सैलरी प्लस अरियर सैलरी पुरानी है उसको ऐड करके उस पर टैक्स निकालो। उसके बाद करंट ईयर की अरियर सैलरी को हटाओ और करंट ईयर की सैलरी पे टैक्स निकालो, पहले वैसे दूसरा टैक्स लेस कर दो, जो भी आएगा। एंड एक काम करो, अरियर सैलरी जिस ईयर की है ना उस ईयर की जो सैलरी थी उस ईयर की सैलरी में अरियर सैलरी ऐड करके टैक्स निकालो और उस ईयर की salary without arrear salary tax निकालो, वो लेस कर दो। मींस यहां सी में से डी को लेस कर दो और जो भी बचेगा और अभी पहले वाले में जो आया था और दूसरे वाले दोनों का जो डिफरेंस है उतना आपको रिबेट मिल जाएगा अंडर सेक्शन 89। क्या बोला देखो, करंट ईयर की सैलरी इंक्लूडिंग अरियर सैलरी को ऐड करके टैक्स निकालो, करंट ईयर की salary excluding arrear salary tax निकालो, ए माइनस बी कर दो। जिस ईयर की अरियर सैलरी है उस ईयर का टैक्स इंक्लूडिंग अरियर सैलरी और उसमें से उस साल का टैक्स एक्सक्लूडिंग अरियर सैलरी का जो डिफरेंस है वो डिफरेंस इस डिफरेंस में से लेस कर दो, वो आपको रिबेट मिल जाएगा। नेक्स्ट यहां पे एक जो रूल दे रखा है कोई काम का नहीं है, परक्यूजिट आपका जो ईसॉप वाला। एक बात समझना यहां पे all people just pay attention, मैंने वहां पे बोलते टाइम आपको ये बोला था कि ईसॉप टैक्सेबल उस ईयर में होता है जिस ईयर में आपको ऑप्शन एक्सरसाइज होता है, ऐसा नहीं है। ईसॉप आपके लिए टैक्सेबल उस ईयर में होगा जिस ईयर में आपको शेयर अलॉट होते हैं। जिस ईयर में शेयर आपको अलॉट होते हैं ना, उस ईयर में टैक्सेबल होता है। और ईसॉप सैलरी हेड में टैक्सेबल होता है और जो भी फेयर मार्केट वैल्यू रहेगी, फेयर मार्केट वैल्यू कौन सी डेट की लेते हैं, जिस दिन आपका ऑप्शन एक्सरसाइज होता है, तो फेयर मार्केट वैल्यू माइनस जितना भी आपका इशू प्राइस है, ये डिफरेंस है, वो आपके लिए टैक्सेबल हो जाएगा एम्प्लॉय के हाथ में। लेकिन सर फेयर मार्केट वैल्यू निकालने का कैसे? तो फेयर मार्केट वैल्यू कैसे निकालने का समझने की कोशिश करना कि अगर मान लो जो शेयर है वो लिस्टेड शेयर है, जो शेयर है वो listed in the recognise stock exchange, अगर रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड शेयर है तो उस केस में आप एक काम करिए, एवरेज ले लीजिए ओपनिंग प्राइस और क्लोजिंग प्राइस का, कि शेयर उस दिन कितने पे खुला था और कितने पे एंड हुआ था, कितने पे क्लोज हुआ था, उसका आप एवरेज प्राइस ले लीजिए, वो आपका फेयर मार्केट वैल्यू हो जाएगा। लेकिन एक चीज समझना, उस दिन अगर कोई भी ट्रेडिंग नहीं हुई है, उस दिन अगर कोई भी ट्रेडिंग है वो नहीं हुई है करके, ठीक है, तो आप एक काम करिए, लास्ट ट्रेडिंग सेशन का क्लोजिंग प्राइस क्या था, यहां पे देखो क्लोजिंग प्राइस, देखो नॉर्मली लिस्टेड शेयर है तो उस केस में आप एक काम करिए, जिस डेट को ऑप्शन एक्सरसाइज किया ना उस दिन ओपनिंग और क्लोजिंग का एवरेज ले लीजिए, ओपनिंग क्लोजिंग का एवरेज ले लीजिए। बट मान लो उस दिन ट्रेडिंग नहीं हुई है तो लास्ट ट्रेडिंग सेशन का क्लोजिंग प्राइस क्या था वो आप ले लीजिए, वो फेयर मार्केट वैल्यू होगा। लेकिन अगर शेयर मान लो एक से ज्यादा स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड है, जैसे बीएसई एनएसई में ज्यादा, दो मतलब दो या दो से ज्यादा रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड है, तो उस केस में आप एक काम करिए, जहां पे सबसे ज्यादा वॉल्यूम हुआ था ना वहां का डेटा लेना है। मींस जिस स्टॉक एक्सचेंज में ज्यादा ट्रांजैक्शन हुए थे, ज्यादा वॉल्यूम हुए थे, वहां का आपको डेटा लेना है करके, ठीक है। उसके बाद में एक चीज समझना, अगर कोई अनलिस्टेड शेयर है तो उस केस में मर्चेंट बैंकर है वो उसका फेयर मार्केट वैल्यू है वो डिटरमाइन करेगा। एक बात समझना, जब भी आप ईसॉप को सेल करते हो ना, जब ईसॉप को सेल करोगे तो आपका full value of consideration selling price आ जाएगा और माइनस कॉस्ट क्या लेंगे पता है, वो एफएमवी, जो एफएमवी आपने कंसीडर की थी ईसॉप कैलकुलेट करने के लिए, वो उस शेयर की कॉस्ट हो जाएगी और आपको कैपिटल गेन लग जाएगा। अब एक बात समझना, यहां पे ईसॉप के केस में मैंने क्या बोला, ईसॉप के केस में आपका जो कैपिटल गेन टैक्सेबल, सॉरी ईसॉप के केस में जो आपके सैलरी हेड में टैक्सेबल होता है वो कब टैक्सेबल होता है, जब आपको अलॉटमेंट होता है। लेकिन एक चीज समझना, इसका एक एक्सेप्शन है, दैट इज द स्टार्टअप के केस में। अगर कोई स्टार्टअप है और स्टार्टअप ने क्या किया कि एम्प्लॉय को ईसॉप दिया, तो उस केस में अभी टैक्सेबल नहीं होगा, अभी ईसॉप सैलरी हेड में टैक्सेबल नहीं होगा। मींस टैक्सेबल तो होगा बट टैक्स अभी नहीं भरना है, टैक्स है वो बाद में भरना है, या जो एम्प्लॉयर को टीडीएस काटना है वो एम्प्लॉयर को टीडीएस बाद में काटना है, कब टीडीएस काटना है। तो लॉ मेकर्स बोलते हैं कि यहां पे अगर ईसॉप के केस में और अगर स्टार्टअप है तो स्टार्टअप अगर ईसॉप देता है तो उस केस में एम्प्लॉयर को टीडीएस अभी नहीं काटना। कब टीडीएस काटना है पता है, after 48 month from the relevant assessment year, means assessment year end हुआ, उसके बाद 48 मंथ में 4 ईयर और जोड़ दो, और उसके बाद के 14 डेज के अंदर अंदर उसको टीडीएस काटना है, या फिर उसने जॉब छोड़ दिया तो उससे 14 डेज, या फिर उसने वो शेयर सोल्ड कर दिए उससे 14 डेज, which ever is earlier वाला इवेंट रहेगा तब टीडीएस काटना है। अभी टीडीएस काटने की जरूरत नहीं है। इससे रिलेटेड मैंने एक एग्जांपल दे रखा है, ये आप देखोगे तो आपको इजीली समझ में आ जाएगा करके, ठीक है। सो गाइस ये जो लेक्चर है, इस लेक्चर को लास्ट लास्ट में मैं थोड़ा फास्ट भी गया और बहुत ज़्यादा एनर्जी लगी इस रिवीजन लेक्चर के लिए। So my request to all of you, एक दो बार चार बार इसको सुनते जाइए और जब आप सुनेंगे तो आपके दिमाग में चीज़ें हैं वो फिट बैठ जाएगी और जिससे आप एग्जाम में अच्छे से परफॉर्म कर जाएंगे। डीटी का पेपर है वो डिफिकल्ट आता है, ठीक है, ध्यान रखना आप लोग, और उसके लिए आपकी जो प्रिपरेशन है वो भी डिफिकल्ट होनी चाहिए, अच्छी प्रिपरेशन होनी चाहिए। Don't worry about that. जितनी बार आप ये लेक्चर सुनेंगे ना उतनी बार आपके दिमाग में चीजें हैं वो रिफ्रेश होती जाएगी, ठीक है। चलो, thanks a lot people, that's enough for today from my side.